तो दक्षिण गुजरात जिस पर सबकी निगाहें लगी हैं, और लगे भी क्यों ना, क्योंकि जो सीटें यहाँ से आती हैं उसमें अगर हम पिछली बार से अब देखें अंतर, तो कांग्रेस पार्टी को एक चुनौती मिलती हुई दिखाई देती है आम आदमी पार्टी की तरफ से। बीजेपी का भी जो एक गढ़ माना जाता है उसमें सेंध लगाने की कोशिश इस तीसरी पार्टी की तरफ से की गई। त्रिकोणीय मुकाबले की इस बार इस चुनाव में बातें की जा रही हैं, लेकिन इस चुनावी बिसात में जब राहुल गांधी पहुंचते हैं, अरविंद केजरीवाल पहुंचते हैं और दूसरी तरफ सीधे तौर पर ये नारा बीजेपी का आता है कि ये गुजरात मैंने बनाया है, तो जवाब भी कुछ मिलता है। वही जवाब जानने के लिए हमारे साथ बेहद ही खास मेहमानों का पैनल इस वक्त सीधे जुड़ गया है। मैं आपका परिचय करा देती हूँ। हमारे साथ शलभ मणि त्रिपाठी जी हैं, बीजेपी के नेता हैं, प्रवक्ता हैं, उत्तर प्रदेश में अभी जो चुनाव है उसमें भी बाजी मारकर आए हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका। डॉक्टर चयनिका उनियाल जी हमारे साथ हैं, नेता हैं, कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता हैं, उनसे भी हम जानने की कोशिश करेंगे। विजय मंगोलिया जी हैं, चेयरमैन हैं GJEPC gems and jewellery और काउंसिल के। आशीष Gujarati जी हैं, एक्स प्रेसिडेंट हैं टेक्सटाइल SGCCI, आपका भी बेहद ही स्वागत है। और शलभ मणि जी, क्योंकि हमने यूपी का भी जिक्र किया, तमाम नेता जो आपके यहाँ पर हैं, अहमदाबाद हो, सूरत हो, बार बार विपक्ष अब इसको एजेंडा बना रहा है कि यूपी से भी नेता आ गए हैं, मध्य प्रदेश से भी नेता आ रहे हैं, दिल्ली पूरी जो बीजेपी की टीम है वो यहाँ पहुंच चुकी है, तो क्या कोई चैलेंज मिलता हुआ दिख रहा है क्या?
जी। देखिए, मैं प्रभु राम की नगरी से हूँ, उत्तर प्रदेश से हूँ और जितने गुजरात के भाई बहन हैं सभी को हाथ जोड़ के प्रणाम करता हूँ और ये कहना चाहता हूँ कि मोदी जी गुजरात की माटी के बेटे हैं, गुजरात से निकल कर गए, बाबा विश्वनाथ का आशीर्वाद मिला, काशी के लोगों ने इतना प्यार दिया कि आज प्रधानमंत्री की कुर्सी पर वो दोबारा पहुंचे हैं। ये एक रिश्ता, एक ताना बाना है और क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कोई परिवार की पार्टी नहीं है, कोई वंश की पार्टी नहीं है, मोदी जी जैसे, अमित शाह जी जैसे, योगी आदित्यनाथ जी जैसे, हमारे भूपेंद्र पटेल जी जैसे जो साधारण कार्यकर्ता हैं, वही एक परिवार है। और इसलिए ये हमारे लिए गौरव का विषय है कि जब गुजरात में चुनाव होते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के बहुत से कार्यकर्ता उत्तर प्रदेश से, महाराष्ट्र से, विभिन्न प्रांतों से आते हैं। जब हमारे यहाँ चुनाव होते हैं, मैंने अपने चुनाव में भी देखा, उत्तर प्रदेश में भी देखा कि जब चुनाव हो रहे थे तो बहुत सारे कार्यकर्ता साथी गुजरात से भी गए थे। तो ये कार्यकर्ताओं की पार्टी है, हमारा कार्यकर्ताओं का परिवार, और निश्चित तौर पर ये उनके लिए चिंता की बात जरूर हो सकती है जिनके लिए परिवारवादी पार्टी है, जिनके लिए परिवार ही पार्टी है और पार्टी ही परिवार है। हमारे लिए कार्यकर्ताओं का परिवार है और इसलिए हम मिलकर काम करते हैं। हमारे लिए गौरव का विषय है कि हमारे जैसा एक साधारण कार्यकर्ता यहाँ गुजरात के चुनाव में अपनी भूमिका निभाने आए और हमें पूरा विश्वास है कि उत्तर प्रदेश तक में प्रधानमंत्री जी के नाम पर हम सब बार बार सरकार बनाते हैं। पहली बार जब सरकार बनी 2017 में तो माननीय मोदी जी का नाम देखकर उत्तर प्रदेश के लोगों ने प्रचंड बहुमत की सरकार बनाई। दूसरी बार मोदी जी और योगी जी का नाम देखकर उत्तर प्रदेश के लोगों ने सरकार बनाई। हम इसी उम्मीद के साथ आए हैं कि हमने तो वहां पर दो बार सरकार बनाई है, यहाँ 27 साल के बाद वाला भी रिकॉर्ड टूटेगा और प्रचंड बहुमत की सरकार गुजरात प्रदेश में भी बनेगी।
नहीं, ये जिन पार्टियों की तरफ आप इशारा कर रहे हैं परिवारवाद वाले, वहां पे कार्यकर्ता नहीं होते क्या?
देखिए, मुझे तो हम तो घूम रहे हैं चुनाव में, यहाँ पर कार्यकर्ता अगर नजर आ रहे होते तो आप भी कहती कि यहाँ कार्यकर्ता है। वहां पर आप देखिए किस तरह के हालात हैं, वहां जो कार्यालय है वहां सन्नाटे में है। और क्यों ना हो, जब कार्यकर्ताओं को लगता है कि उनकी वहां पर इज्जत नहीं है, उनको लगता है कि नहीं कुछ पद जो है फिक्स है, प्रधानमंत्री को एक ही प्रधानमंत्री का उम्मीदवार कोई एक ही परिवार का व्यक्ति बनेगा, मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार कोई एक ही व्यक्ति, एक ही परिवार का व्यक्ति बनेगा।
हम्म।
मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन आप देखिए नेहरू जी के बाद इंदिरा जी, इंदिरा जी के बाद राजीव जी, राजीव जी के बाद सोनिया जी, सोनिया जी के बाद राहुल जी, प्रियंका जी। तो एक जो साधारण कार्यकर्ता होता है, जो मेहनत करता है, जिसको लगता है कि नहीं मेरी क्षमता देखकर, मेरी मेहनत देखकर पार्टी हमें किसी दायित्व पर ले जाएगी, उन कार्यकर्ताओं को लगता नहीं कि ऐसे दल में उनके लिए जगह है।
खड़गे जी अध्यक्ष बन गए कांग्रेस के।
ठीक है, वो कैसे अध्यक्ष हैं आपको ही पता है। खड़गे जी अध्यक्ष हैं, रिमोट अध्यक्ष हैं या असल अध्यक्ष हैं, वो आपको ही पता है वो किस तरह काम कर रहे हैं। खड़गे जी को अध्यक्ष बनाया और भारत तोड़ो यात्रा, माफ कीजिएगा, भारत जोड़ो यात्रा, जो कथित भारत जोड़ो यात्रा, भारत तोड़ो यात्रा है, खड़गे जी को अध्यक्ष बनाया और पूरी पार्टी लगी हुई है युवराज को आगे ले जाने के लिए। तो मैं किसी की आलोचना नहीं कर रहा, पर जो कार्यकर्ता हैं वो इस बात को समझते हैं कि कहां पर उनका सम्मान है। और एक साधारण परिवार से निकला हुआ गुजरात का बेटा, जो चाय बेचने वाले परिवार का बेटा है, वो भारतीय जनता पार्टी में ही प्रधानमंत्री बन सकता है। योगी आदित्यनाथ जी साधारण परिवार से निकलकर, एक गरीब परिवार से निकलकर, ये भारतीय जनता पार्टी की ताकत है कि वो मुख्यमंत्री बन सकते हैं। ये ताकत किसी और दल में नहीं है।
हम्म।
इसलिए कार्यकर्ताओं का टोटा उन दलों में है, हमारे यहाँ तो कार्यकर्ता परिवार है।
डॉक्टर उनियाल, कार्यकर्ता कहाँ गायब है? इतना सन्नाटा क्यों है? पार्टी दफ्तर में क्या ताले लगे हुए हैं? बार बार ये बात बताई जा रही है।
हाँ, मुझे लगता है ये किसी और दफ्तर होकर के आए हैं। मैं आमंत्रित करूंगी कि हमारे यहाँ आएँ और हमारा दफ्तर देखें, हम इनको खाना भी खिलाएंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। और कार्यकर्ताओं की कोई कमी नहीं है। अभी अभी ये कह रहे थे कि यूपी का बहुत बड़ा रिश्ता है गुजरात और यूपी के बीच में, तो आ, मैं मानती हूँ मैं यूपी ने दो दो बार इनको दिल्ली में सरकार बनाने का मौका दिया, प्रधानमंत्री जी को एमपी बनाने का भी जो है अवसर यूपी ने दिया, पूरे मन से स्वीकारा यूपी ने। पर एक सवाल ये भी उठता है कि सूरत जो रिजीम है वहाँ हम सब जानते हैं कि उत्तर भारतीय बहुत सारे लोग रहते हैं, फिर उनके मुद्दों पे भाजपा सरकार ने क्या किया? पूरे सूरत में एक भी हिंदी का कॉलेज नहीं है।
सरकारी हो कॉलेज की अगर हम बात करें, एक भी हिंदी का कॉलेज नहीं है। सरकारी कॉलेज तो खुले ही नहीं कांग्रेस की सरकार के बाद पिछले सत्ताईस सालों में, और हिंदी का कॉलेज भी नहीं खोला आपने। दूसरी चीज, यहाँ से दिल्ली जाने के लिए दैनिक रूप से सिर्फ एक ट्रेन है, सिर्फ एक ट्रेन है, जबकि यहाँ पे लाखों की संख्या में उत्तर भारतीय रहते हैं, ठीक है।
हम्म।
और बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं। सबसे बड़ी चीज़ तो यह है कि इतने सारे लाखों की संख्या में उत्तर भारतीय होने के बावजूद भाजपा ने कितनी बार 27 सालों में किसी उत्तर भारतीय को विधानसभा का टिकट दिया।
हम्म।
और सबसे मतलब खराब बात तो मुझे तब लगी जब मैंने एक दिन सुना कि एक ऐसे ही किसी लाइव प्रोग्राम में इन्हीं के परिवार की एक सदस्य ने ये सवाल खड़े कर दिए, तो लोगों ने उनका जो दुपट्टा था, वो जो, जो ओढ़ते हैं आपका पार्टी का जो सिंबल ओढ़ते हैं, उसको खींच लिया। तो अगर आप अपने आप लोकतंत्र की बात करते हो, नड्डा जी कितने वोटों से जीत करके आए वो बता दीजिए, है ना?
वो तो इनका एक सिस्टम है पार्टी का, वो इस पे बहुत डिबेट हो चुकी है।
नहीं, और आप लोकतंत्र की बात करते हो तो एक आपका परिवार का सदस्य सवाल उठा रहा है, आप उसका लड़की है, वो महिला है, उसका खेस खींच रहे हो, तो ये अपने आप में बड़ी बात है।
हाँ। हम्म।
और दूसरी चीज इन्होंने कहा कि कोई साधारण परिवार, साधारण परिवार, भाई मैं बैठी हूँ, मेरे परिवार के बारे में यहाँ कितने लोग जानते हैं?
ओके।
मेरी तो शक्ल भी नहीं देखी होगी, फिर भी पार्टी ने मुझे यहाँ बिठाया। तो ये कांग्रेस में होता है, ऐसा नहीं है कि कांग्रेस में मैं आज आई हूँ और आज बैठ गई हूँ। मैंने भी कॉलेज यूनिट प्रेसिडेंट से निकल करके नेशनल लेवल से लेकर यहाँ तक का सफर तय किया।
हम्म।
तो कांग्रेस पार्टी की वजह से मुझे पहचान है ना, वरना छापर के एक छोटे से मतलब टाउन में, राजस्थान के एक छोटे से टाउन से निकल करके एक लड़की को यहाँ बैठने का मौका कौन दे रहा है? कांग्रेस पार्टी दे रही है। तो ये कहना कि कांग्रेस पार्टी कुछ नहीं करती, फिर ये इन्होंने नेहरू बताए, इंदिरा जी बताई, और इन्होंने राजीव जी बताए, इन्होंने ये सब बताए, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया आपके शास्त्री जी को भूल गए, आपके नरसिम्हा राव को भूल गए, मनमोहन सिंह जी को भूल गए। तो मतलब आप कहना क्या चाहते हो? आप अपने हिसाब से चीजों को परोस करके सामने नहीं रख सकते।
चलो मणि जी, सिलेक्टिव आप लोग हमले करते हैं, इतने सारे नाम उन्होंने भी गिना दिए।
नहीं देखिए, मुझे तो बहुत अच्छा लगा कि बहन यहाँ बैठी हैं, इतनी मेहनत कर रही हैं, इतने अच्छे से पार्टी का पक्ष रख रही हैं, पर राहुल गांधी जी की जगह पे नहीं पहुंच पाएंगी क्योंकि इनके नाम के आगे वो गांधी नहीं लगा है, इनके नाम के आगे उनियाल लगा है। तो मैं तो वही कह रहा हूं कि आपको मौका मिलना चाहिए, लेकिन मौका किसको मिलता है? राहुल जी को जबरदस्ती नेता बनाने की कोशिश होती है। कल देखिए उनका जो ट्रांसलेटर था वो भी छोड़ के भाग गया बेचारा, बोला हम नहीं बोल पाएंगे भैया आप बोलो। तो हम तो कहते हैं कि नेता आपको बनाना चाहिए, राहुल जी को जबरदस्ती नेता बनाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? और नरसिम्हा राव जी का आपने नाम लिया, हम सब बहुत आदर करते हैं, इस देश के प्रधानमंत्री रहे हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने नरसिम्हा राव जी के साथ क्या बर्ताव किया था मुझे याद दिलाने की आवश्यकता नहीं है। अंतिम यात्रा उनकी कांग्रेस कांग्रेस दफ्तर में नहीं पहुंच पाई थी, उनका पार्थिव शरीर कांग्रेस दफ्तर के भीतर नहीं घुसने दिया गया था। ये आपको याद रखना चाहिए कि नरसिम्हा राव जी साधारण परिवार से निकल के आए और वो प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठे, लेकिन उसके बावजूद गांधी परिवार के इशारे पर क्या हुआ मैं ये कहना नहीं चाहता। हम सबकी आत्मा बहुत कष्ट हुआ था जब नरसिम्हा राव जी का देहांत हुआ और उनका पार्थिव शरीर वहां से कांग्रेस दफ्तर से किस तरह से निकाला गया, नहीं अंदर जाने दिया गया। हम तो बस ये कहने आए कि देखिए, कांग्रेस के दौर में गुजरात को आपने देखा होगा, हम सब तो उत्तर भारतीय लोग हैं, आप उत्तर भारतीय की बात कर रही हैं।
उत्तर भारत में जब कोई प्लेग की बीमारी के बारे में सुनता था, हम सब जब छोटे थे तो कांग्रेस की सरकार का यही सूरत था जब प्लेग की बीमारी के बारे में पूरे देश के लोग सुनते थे। आज आप मुझे बता दीजिए सूरत का नाम किस क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है? आज प्लेग का क्षेत्र आपने बढ़ाया, आज मोदी जी की अगुवाई में डायमंड के क्षेत्र में, टेक्सटाइल के क्षेत्र में। और गुजरात की आप बात करिए, हम लोग वहां बैठ के कहानी सुनते थे कि कोई लतीफ है जो पूरा गुजरात चलाता है, कोई हाजी मस्तान है जो पूरा गुजरात चलाता है। तो कांग्रेस ने तो गुजरात को उठा के अंडरवर्ल्ड के हाथ में दे दिया था। कोई सोहराबुद्दीन था जो पूरा गुजरात चलाता था। लेकिन माननीय मोदी जी की सरकार ने जितने लतीफ, जितने अतीक, जितने सोहराबुद्दीन थे, उनका ऐसा इलाज किया, ऐसा इलाज किया कि आज गुजरात की धरती पर कोई कानून हाथ में लेने का काम नहीं कर सकता।
डॉक्टर उनियाल, ये ये एक बड़ा मुद्दा है क्योंकि 27 साल पहले जो नारा बीजेपी ने जब दिया था वो यही नारा था जिसकी बात यहाँ शलभ मणि जी कर रहे हैं। आपको नहीं लगता है कि जब आप दिल्ली से गुजरात आती हैं, क्योंकि यहाँ पर लगातार महिला सुरक्षा पर बहुत बात होती है, आधी रात को भी महिलाएं जब गरबा होता है, नवरात्र होते हैं, निकल जाती हैं, आपको नहीं लगता है कि सुरक्षा का मुद्दा जब विपक्ष उठाता है वो गुजरात में बेमानी सा लगता है?
मुझे बिल्कुल बेमानी नहीं लगता, क्योंकि नहीं, इसलिए नहीं लगता कि मैं नहीं बोल रही हूँ, आप एनसीआरबी के आंकड़े उठा के देख लीजिए। एनसीआरबी के आंकड़े ये कहते हैं कि आपके 2015 से लेकर एक 20 को अगर आप छोड़ दें, लगातार आपको कंसिस्टेंसी में महिला अपराध बढ़ते हुए दिखते हैं। 20 में भी आपका लॉकडाउन था, महिलाएं बाहर नहीं निकलेंगी तो उनके साथ अपराध उस तरीके के होने की संभावनाएं वैसे ही कम हो गई। लेकिन 21 में फिर आप देखते हैं कि 15% महिलाओं के ऊपर अपराध बढ़ जाते हैं। यही एनसीआरबी की रिपोर्ट आपको ये कहती है कि जहां पे भी 1 लाख की आबादी है वहां पर जो पहले अपराध होते थे वो 56 दशमलव समथिंग थे और वो बढ़ करके 64 दशमलव समथिंग हो गए।
हम्म।
और तो और आप सोचिए एस सी एस टी की भी अगर हम बात करें तो वहां पे भी आप एससी पे देखिए कि 1.2% अपराध बढ़ा है और एसटी पे छह दशमलव समथिंग अपराध बढ़ा है।
हम्म।
और सबसे हास्यास्पद स्थिति ये है कि जो सुरक्षा की बात कर रहे हैं, आपके एससी में जो अपराधों की संख्या में दर्ज होने वाले अपराधों की संख्या में, ये मेरा आंकड़ा नहीं है, केंद्र सरकार का आंकड़ा है, सबसे ऊपर जो नाम आता है वो उत्तर प्रदेश का आता है। और एसटी के ऊपर जो अपराधों की संख्या में जो सबसे बड़ा ऊपर नाम आता है वो मध्य प्रदेश का नाम आता है। दोनों जगह भाजपा की सरकारें। फिर आप सुरक्षा की बात कैसे कर रहे हो, मुझे आप बताइए।
ओके, मैं क्विक रिएक्शन में लेती हूँ इस पर, क्योंकि राजस्थान इससे पहले जो हमारे गेस्ट थे वो राजस्थान का नाम ले रहे थे, तो ज़रा मैं जानती हूँ, फिर मैं अपने दोनों और मेहमान जो अभी बहुत पेशेंस के साथ बैठे उनके पास भी जाऊंगी, लेकिन शलभ मणि जी जल्दी से।
मैं तो कहूंगा कि सांच को आंच क्या है, आप सामने बैठ के भी गूगल कर लीजिए, राजस्थान कहाँ है, उत्तर प्रदेश कहाँ है आबादी के लिहाज से। लेकिन आज बलात्कार के मामलों में, दुखद घटनाओं में नंबर एक पर अगर कोई है तो राजस्थान है।
मैं ज़रा एक बार विजय जी आपके पास आना चाहूँगी, क्योंकि हम जहाँ पर बैठे हुए हैं वहाँ पर अगर हम इंडस्ट्री की बात ना करें, टेक्सटाइल की, जेम्स एंड ज्वेलरी की, तो शायद ज़्यादती होगी।
जो निवेश की बात की जा रही है और जो बात की जा रही है कि गुजरात में निवेश नहीं आ रहा है, सारी इंडस्ट्री पिछड़ रही है, जो होना चाहिए वो काम नहीं हो पा रहा हो पा रहा है, हकीकत क्या कहती है?
सूरत ऐसी भूमि है कि जो डायमंड नगरी बोली जाती है कि वर्ल्ड के अगर 100 डायमंड का मैन्युफैक्चर होते हैं तो उसमें 90 से 91 डायमंड सूरत से कटिंग होके जाते हैं। इसलिए यहाँ पे सब लोग के ब्लड के अंदर डायमंड बसा हुआ है। तो मेरा बोलना यह है कि जब पहले की बात करूँ तो पूरा सिस्टम है ना वो देसी तरीके से चल रहा था कि एक्सपोर्ट करना है किसी को तो इतने कागज़ प्रिंट आउट करो, ये प्रोसेस करो, वो प्रोसेस करो, बहुत सारी दुविधाएं आती थी, कस्टम की सुविधा इतनी प्रॉपर नहीं थी।
हम्म।
पर फिलहाल आप देखोगे तो लास्ट पाँच सालों के मैं रेशो देखूँ तो 319 परसेंटेज एक्सपोर्ट बढ़ा है गुजरात से। तो ये सारी चीज़ें डिजिलाइट डिजिटलाइजेशन हुआ और जो कोरोना के टाइम के भी अंदर हमें जो कस्टम की सुविधाएं उपलब्ध हुई, जो एक्सपोर्ट बढ़ा हमारा, तो उसका मैं सारा श्रेय गवर्नमेंट को ही देना चाहूँगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने हमें जो चीज़ें अभी सारे सब लोग समझते थे कि ज्वेलरी अगर परचेस करनी हो तो इटालियन परचेस करो या दुबई से लाओ, पर फिलहाल हमारा मार्केट देखोगे आप दुबई के साथ भी एमओयू साइन होता है और इंडिया से एक्सपोर्ट हो रहा है, इटली के अंदर यहाँ से एक्सपोर्ट चालू हो गया।
हम्म। ओके।
उसका रीज़न ये है कि गवर्नमेंट ने बहुत अभी पाँच सी एफ सी हमें दिए है कि जो एक गिफ्ट समझी जा सकती है कि वर्ल्ड की टेक्नोलॉजी उधर आके रख दी है और सब लोग उस मशीनरी पे काम करके वर्ल्ड को पूरी ज्वेलरी सप्लाई कर रहे हैं। तो ये सारी गवर्नमेंट की उपलब्धियां है मेरे हिसाब से।
हम्म। ठीक है, आशीष जी, कितना बदला है गुजरात? 27 सालों की बात हो रही है, हम तो पांच साल का पूछते हैं।
अगर टेक्सटाइल पॉइंट ऑफ व्यू में बोलूँ तो 2002 में, मतलब आज हमारे यहाँ जो प्रोडक्शन है कपड़े की, रोज़ की पाँच करोड़ मीटर है। 2002 में ये एक करोड़ पच्चीस लाख थी, 2012 में ये दो करोड़ पचहत्तर लाख थी, तो आज वो पहुँच के पाँच करोड़ मीटर पर डे का कपड़ा यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है।
हम्म।
वैसे अगर किस, किसी को भी अगर इंडस्ट्रियल पीस चाहिए तो उसमें एक तो आपको इंटरनल सिक्योरिटी, मतलब जो माहौल हमें चाहिए इंडस्ट्रियल पीस, तो वो यहाँ पे बहुत अच्छी उपलब्ध है गुजरात में, सूरत में।
हम्म। हम्म।
यहाँ जो रिलेशन बिटवीन एम्प्लॉय एंड जो ओनर है वो भी बहुत अच्छा है।
बेरोजगारी कितनी है?
बेरोजगारी ज़ीरो परसेंट है यहाँ पे, मतलब सालों से ज़ीरो परसेंट है,
डॉक्टर उनियाल, ये कोई पॉलिटिकल यहाँ पर लोग नहीं हैं, ये इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं।
सालों से ज़ीरो परसेंट है। और यहाँ पे, यहाँ पे लोग भी एंटरप्राइजिंग है, बहुत बहुत मेहनत करते हैं अपने इंडस्ट्री के लिए।
जीरो परसेंट। ओके, हाँ,
ये जीरो परसेंट वाला आंकड़ा का स्रोत क्या है वो भी पता लग जाए।
ये ये इंडस्ट्री के लोग हैं जो बता रहे हैं हकीकत।
नहीं, मेरे कह देने से नहीं होता ना। अगर मैं कोई आंकड़ा बता रही हूँ तो मैं बता रही हूँ कि ये मेरा स्रोत है।
अगर मैं कोई भी मेरे मेरे पर्सनल बोल दे, मैं कह दूं कि महिलाएं बहुत एम्पावर है क्योंकि मेरे को सब कुछ मिला हुआ है, तो उससे महिलाएं एम्पावर नहीं होगी।
हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री मैडम आज भी अगर कितने भी बेरोजगार लोग हो तो हम एब्सॉर्ब करने के लिए रेडी है टेक्सटाइल इंडस्ट्री में एंड वही चीज़ है डायमंड इंडस्ट्री में।
पर मैं ये कह रही हूँ, देखिए, मैं ये कह रही हूँ, मैं ये कह रही हूँ, मैं ये कह रही हूँ कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री के ही लोगों से, रिप्रेजेंटेशन से मैं भी मिली हूँ, उनके अपने मुद्दे थे, पूरा मेमोरेंडम है मेरे पास में। हो सकता है कि भाई साहब को कोई आपत्ति ना हो, उनको पूरी तरह से सारी सुविधाएं हों, लेकिन उनके अपने मुद्दे थे और उनके प्रतिनिधियों ने जो मुद्दे रखे उसमें सबसे पहला मुद्दा तो उन्होंने अशांत धारा वाला जो कि आपके कमर्शियल प्रॉपर्टी के ऊपर लगा रखा है, उसको लेकर के उन्होंने कहा कि जिससे बहुत उनको दुविधा होती है, बहुत पैसा, समय, सब कुछ उनका एक्स्ट्रा खर्च होता है और उसमें भ्रष्टाचार की संभावनाएं भी बढ़ती है क्योंकि प्रोसेस इतना लंबा है। दूसरा उन्होंने ये भी बताया कि करीबन पैंसठ हज़ार के आसपास ऐसी दुकानें हैं जिसमें पानी कनेक्शन नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी टैक्स है।
हम्म।
आप सुनिए एक चीज़ और, और आपके जो कोयला और आपके केमिकल्स के जो दाम अनियंत्रित होते हैं उसका भी असर टेक्सटाइल मिनिस्ट्री पे पड़ता है।
ओके, तो हाँ, तो ये मेमोरेंडम आप आपको दिया था, किसको दिया था? मतलब अच्छा, आप मिले, ठीक है।
मैं मिली हूँ भाई, मैं मिलूंगी नहीं क्या? हाँ, मेमोरेंडम, मैं मिनिस्टर नहीं हूँ, मुझे नहीं दिया जाएगा।
तो डॉक्टर उनियाल, मैं, मैं नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये जानना चाह रही थी क्योंकि सब लोगों की निगाहें लगी थी कि जब राहुल गांधी आएंगे, पहली सभा करेंगे तो क्या बोलने वाले हैं वो।
जी।
तो सूरत में ये जो तमाम मसले हैं जिनका जिक्र आप कर रही हैं, आपने उत्तर भारतीयों का जिक्र किया, ये सब मुद्दे राहुल गांधी ने क्यों नहीं उठाए कल सूरत?
जी। देखिए, राहुल जी जब जिस सभा में आए, वो सभा जिस एरिया में हुई थी उस एरिया के अकॉर्डिंग उन्होंने मुद्दे उठाए। और ये नहीं है कि कांग्रेस में खाली राहुल जी बोलेंगे तभी बोलना होगा। मैं बोल रही हूँ, मुझसे पहले प्रमोद तिवारी जी आए थे, सांसद हैं राज्यसभा के, उत्तर प्रदेश को रिप्रेजेंट करते हैं, वहाँ से लगातार एमएलए रहे हैं। उन्होंने पूरा उत्तर भारतीयों के ऊपर पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मुद्दे उठाए, चार जगह मीटिंग की, ठीक है। उसके अलावा आपके अभिषेक मनु सिंघवी जी आए, उन्होंने पूरे व्यापारियों के साथ में मीटिंग की, पूरे उनके मुद्दे उठाए। तो ऐसा नहीं कि कांग्रेस
नहीं, ये सवाल मैंने इसलिए पूछा क्योंकि राहुल गांधी का इतना इंतजार क्यों था, लगातार इंतजार कि कब उनकी सभा होगी, इस दिन उनकी सभा होगी, डेट फिक्स की जा रही थी।
आपको आपको क्यों मतलब राहुल गांधी ही बोलेगा तभी कांग्रेस का माना मानेंगे, ऐसा क्यों है? क्योंकि कांग्रेस का आम कार्यकर्ता भी अगर कोई बात बोल रहा है तो वो कांग्रेस ही बोल रही है ना।
शलभ मणि जी कह रहे हैं आपकी पार्टी में तो कार्यकर्ता ही नहीं होते हैं।
वो सरलम मणि जी को लगता है, इसीलिए तो मैंने इनको इनवाइट किया है कि आप आइए हमारे कार्यालय, हम आपको कार्यकर्ताओं से मिलवाते हैं। आप बताइए कि आपने गुजरात में ग्यारह जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी का जो बिल आपने पास किया, आप क्यों सरकारी यूनिवर्सिटीज नहीं खोल सकते भाई? क्यों आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटीज लानी है?
डॉक्टर उनियाल, मुद्दा यही है, जब आप यूनिवर्सिटी की बात कर रही हैं, बिल्कुल बिल्कुल मुद्दा यही है डॉक्टर उनियाल, डॉक्टर उनियाल, बिल्कुल बिल्कुल मुद्दा मैडम यही है डॉक्टर उनियाल, मुद्दा यही होता है।
क्यों आपने सूरत के अंदर, सूरत के अंदर पिछले दो सालों में, पिछले दो सालों में एक सौ, एक सौ चालीस निजी स्कूल के विपरीत सिर्फ दो सरकारी बात का जवाब।
चलिए शलभ मणि जी, ये तो कह रहे हैं कि काउंटर किया है इन्होंने क्योंकि इतने समय से जो बीजेपी की तरफ से बयान आते थे उसकी वजह से बयान आया है।
आप महिलाओं के ऊपर जो बयान किया उनका जवाब मांगिए पहले।
नहीं देखिए, काउंटर किस किस बात का काउंटर किया है। मणिशंकर अय्यर ने क्या कहा कि एक चाय बेचने वाले का बेटा प्रधानमंत्री बनेगा, नामुमकिन, असंभव है।
और कौन कौन से शब्द प्रयोग किए, मैं उन शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहता, चाहे वो मणिशंकर अय्यर हों, चाहे वो सोनिया गांधी हों। और राहुल गांधी जी क्या है, राहुल गांधी जी ने कल भी कहा है उद्योगपति बेईमान है, कारोबारी बेईमान है। आप क्यों गुजरात को बार बार कोसना चाहते हैं? आप क्यों उद्योगपतियों को गाली देना चाहते हैं? क्या इस देश के उद्योगपति बेईमान है? क्या इस देश के कारोबारी बेईमान है? आप लगातार गुजरात को अपमानित करते हैं। दिल्ली में बैठ के आप बोलते हैं कि गुजरातियों की मदद कर दी, Gujarati कारोबारियों को बढ़ा दिया, और फिर आप कहते हैं गुजरात में उनकी हैसियत बता देंगे, उनकी औकात बता देंगे, और आपको लगता है गुजरात की जनता आपका हिसाब नहीं करेगी। हिसाब तो उत्तर प्रदेश की जनता ने भी किया।
ठीक है,
उत्तर प्रदेश में आपने गाली दी, उत्तर प्रदेश में आपने गाली दी, और उत्तर प्रदेश की जनता ने वो हाल किया कि आपको अमेठी छोड़ के वायनाड भागना पड़ा। इस बार गुजरात की जनता वो हिसाब करेगी कि वायनाड छोड़ के इटली की बस पकड़नी पड़ेगी, इनको इटली का हवाई जहाज पकड़ना पड़ेगा। आप प्रधानमंत्री को कोसते हैं, प्रधानमंत्री के बारे में आप शब्दों का प्रयोग करते हैं।
वो तो दो,
वो चाय बेचने वाले परिवार से, गरीब परिवार से, ये उनका गुनाह है कि आप राज परिवार से आप बोलेंगे कि चाय बेचने वाले का बेटा प्रधानमंत्री नहीं बन सकता। तो आपने ना मणिशंकर अय्यर के खिलाफ कोई कार्रवाई की, आपने मधुसूदन मिस्त्री के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की, आप उनको प्रमोट करते गए। दिग्विजय सिंह जी ने क्या क्या बोला, आप प्रमोट करते चले गए। और गुजरात के कारोबारियों को आप घूम घूम के पूरे देश में गाली देते हैं कि Gujarati कारोबारियों की मदद कर रहे हैं। जरा ये भी तो देखिए कि किन परिस्थितियों में गुजरात के लोगों ने मदद की है, गुजरात के कारोबारियों ने, उद्योगपतियों ने किस तरह काम किया है, यहाँ कितने सारे लोगों को रोजगार दिया है।
ठीक है, ओके डॉक्टर उनियाल, अब अब मैं मिस्त्री जी पर आना चाहूंगी क्योंकि आपने कहा वो जवाब देंगे तो मैं उनकी बात का जवाब दूंगी।
हाँ,
आप बताएं।
मैं भी जवाब, इन्होंने कहा कि आपने कार्रवाई नहीं की।
हाँ
पहली बात तो मणिशंकर अय्यर जी पे कार्रवाई हुई थी, सब जानते हैं।
कि ना डॉक्टर उनियाल,
देखिए, नैतिकता पे सवाल वो करेगा जो खुद नैतिक आचरण का परिचय देगा। जो नै, खुद नैतिक आचरण का परिचय नहीं देगा और हमसे सवाल करेगा कि हम नैतिकता क्यों नहीं कर रहे, भाई ऐसा कैसे चलेगा? ऐसे तो नहीं हो सकता। आप प्रभु राम की धरती से आए हैं, प्रभु राम ने तो नैतिकता के सबसे बड़े मापदंड सामने रखे हैं, आप दीजिए ना वो मापदंड। फिर खाली भगवान राम का नाम जपने से नहीं होता, उनके आचरण को अपने व्यक्तित्व में, अपने व्यवहार में आत्मसात भी करना होता है।
ठीक है, ओके, दूसरे, ठीक है, दूसरे मुद्दे पर आते हैं। दूसरा मुद्दा ये, क्योंकि आप लगातार ये जो तमाम मुद्दे हैं, बेरोजगारी है, ये तमाम चीजें हो रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी जो है वो जगह-जगह जाकर जो प्रचार कर रही है, कांग्रेस के अगर दफ्तरों में ताले की तस्वीरें वायरल की जा रही हैं कि कार्यकर्ता नहीं है, टिकट जो है वो किस तरह से, एक महिला ने आकर बोला कि कितने करोड़ में टिकट बेचा गया है और उनका टिकट काटा गया, ये तमाम आरोपों के बीच में कांग्रेस लड़ रही है और उस बीच में जब भी बात होती है सोशल मीडिया पर तो भारत जोड़ो यात्रा की होती है। आपको लगता है भारत जोड़ो यात्रा की वजह से ये जो तमाम इलेक्शन है, हिमाचल हो, गुजरात हो, इस पर इफेक्ट पड़ रहा है कांग्रेस के ऊपर?
कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। हिमाचल में, हिमाचल में हम सरकार बनाएंगे, आप देखिएगा, हिमाचल में हम सरकार बनाएंगे।
क्योंकि सारी पब्लिसिटी तो वहीं जा रही है।
और रही बात आम आदमी पार्टी की, बात तो ऐसे करते हैं कि जैसे कि स्कूल इनके आने से पहले हिंदुस्तान में कोई सरकारी स्कूल नहीं था, कोई सरकारी यूनिवर्सिटी नहीं थी, कोई संस्थान नहीं थे, सब कुछ इन्होंने बनाया।
लेकिन हकीकत ये है, आज ही सुबह हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, दिल्ली यूनिवर्सिटी के 12 ऐसे विद्या महाविद्यालय हैं जो कि दिल्ली राज्य सरकार के द्वारा पूरी तरह से वित्त पोषित हैं। सारा का सारा फंड दिल्ली सरकार से आता है, उसमें टीचर्स का सैलरी हो या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात हो या और कोई फंड की बात हो, वो सारा 100% दिल्ली सरकार से आता है। आज तक दिल्ली में इतनी सरकारें रही, 15 साल तो कांग्रेस की सरकार थी, उससे पहले भाजपा की भी रही, लेकिन कभी फंड का कभी कोई समस्या नहीं आई।
हम्म।
ठीक है, कभी एक रुपए के फंड की भी समस्या नहीं आई। और आज स्थिति यह है कि पिछले चार सालों से पिछले चार सालों से आम आदमी पार्टी उन 12 कॉलेजेस का फंड रिलीज नहीं कर रही है। इतनी बार वहाँ की जो डूटा है, D, D, Delhi university teacher association ने बार बार धरने किए, प्रदर्शन किया, इवन केजरीवाल और आपके मनीष सिसोदिया जी के कॉन्स्टिट्यूंसी में जाके पर्चे भी बांटे, अल्टीमेटली हाई कोर्ट गए, वहां जीते।
ओके।
उसके बाद भी धूर्तता ये है कि पूरा फंड नहीं दे रहे हैं।
नहीं तो डॉक्टर उनियाल, इस मुद्दे पर तो लगता है कि बीजेपी और कांग्रेस फिर एक साथ हैं, क्योंकि यही सेम आरोप बीजेपी भी लगा रही है, तो एक मुद्दे पर दोनों एक ही थाली पर है।
देखिए, ये मुद्दा जो है, ये मुद्दा राजनीतिक कम और संवेदनशीलता का मुद्दा अधिक है। आप सोचिए, कोरोना के पीक आवर्स में हम लोग बाहर जाकर के पर्चे बांट रहे थे जब दूसरी वेव चल रही थी, जिसमें बहुत सारे लोगों को कोरोना हुआ और 50 लोग मारे भी गए। उन 50 मौतों की जिम्मेदारी केजरीवाल जी लेंगे? और आप सोचिए, पिछले दो साल से एक भी टीचर को वहां पे आपके क्या कहते हैं हेल्थ अलाउंस नहीं मिला, मेडिकल बिल पास नहीं हुए।
ओके ठीक है, हम दिल्ली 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 में भी एमसीडी चुनाव है, उसमें दिल्ली पर तो जिक्र हो ही रहा है।
इससे ज्यादा असंवेदनशीलता क्या होगी? नहीं नहीं, मैं इसलिए बता रही हूँ कि गुजरात की जनता दिग्भ्रमित ना हो उनकी बातों से।
दिल्ली हम्म तो गुजरात के स्कूल अच्छे हैं मतलब?
गुजरात में तो स्कूल ही आपके सारे प्राइवेट खुल रहे हैं। आपके सूरत के अंदर पिछले दो सालों में 140 निजी स्कूलों के सामने सिर्फ दो सरकारी विद्यालय खुले हैं। और सर, आप जो जिन्होंने मेमोरेंडम पकड़ा रहे थे, उनके मेमोरेंडम में एक मुद्दा ये भी था कि जितने भी प्राइवेट स्कूल हैं उनकी फीस इतनी अनियंत्रित है कि मध्यम वर्गीय और उच्च मध्यम वर्गीय को भी दिक्कत आती है भरने में।
हम्म शलम मणि जी, मनीष सिसोदिया जब स्कूलों में, ठीक है, ये जो बात कह रही है डॉक्टर उनियाल, क्योंकि ये इसलिए बात कह रही है खुद एक यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर हैं और वहां से आकर इनको ये तमाम मुद्दे पता है दिल्ली से।
तो स्कूल अच्छे होने का मतलब ये नहीं है कि आप दुकानें खोल दो शिक्षा की।
मनीष सिसोदिया स्कूलों में गए, उन्होंने दिखाया कि बच्चे कैसे पढ़ रहे हैं, गुजरात के स्कूल, शिक्षा का मॉडल, दिल्ली का मॉडल लाने की बात। तो ये शिक्षा के मॉडल की जो वो पोल खोलने का दावा कर रहे हैं और ये कह रही हैं कि प्राइवेट स्कूल ही हैं, सरकारी तो बंद है सब, बेसिक मुद्दा है ये।
मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि बहन जी को भी और मनीष सिसोदिया को भी, जो गुजरात के भीतर छोटे छोटे क्षेत्रों में भी पहुंचे हैं, Birsa Munda residential school, Eklavya residential school, जो बहुत गरीब गरीब परिवारों के बच्चों के लिए रेजिडेंशियल स्कूल जो बने, आवासीय व्यवस्था के साथ स्कूल बने, जाकर देखना चाहिए, आपको समझ में आएगा कि गुजरात का मॉडल क्या है। बाकी आम आदमी पार्टी के लिए क्या कहना है, उन्होंने तो न्यूयॉर्क टाइम्स में भी छपवा दिया था, आपने देखा होगा, जब पैसे देके और विज्ञापन देके ही छपना है, जो कंटेंट न्यूयॉर्क टाइम्स में छपा वही कंटेंट उर्दू और हिंदी अखबारों में छपा, एक ही फोटो, एक ही रिपोर्टर, एक ही तरह की तस्वीरें मनीष सिसोदिया जी को ग्लोरीफाई करते हुए, तो उनका मॉडल पूरा देश समझ चुका है।
हम्म।
रही बात कांग्रेस की, आपने कहा भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं, तो भारत जोड़ो यात्रा कांग्रेस छोड़ो यात्रा में तब्दील होती हुई गुजरात में दिख रही है। जो दस दस बार के विधायक थे उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी है गुजरात के भीतर। आप पता करिए कितने लोग पार्टी छोड़कर चले गए, देश के भीतर कितने लोग पार्टी छोड़ के चले गए। तो राहुल गांधी ने नारा दिया भारत जोड़ो यात्रा, कांग्रेसियों ने नारा दिया कि कांग्रेस छोड़ो यात्रा।
फिर से मैं उसी मुद्दे पर आऊंगी कि अगर हम इस वक्त जेम्स एंड ज्वेलरी जिसकी आप बात करें, हीरे के व्यापारियों की बहुत ज़्यादा एक अलग-अलग तरीके की समस्याएं थी जिसका जिक्र डॉक्टर उनियाल कर रहे हैं, क्योंकि एक वर्ग ऐसा भी है जो हो सकता है इन समस्याओं से गुजर ही रहा है और इसको मुद्दा विपक्ष बना रहा है। क्या वो समस्या है? कोई समस्या नहीं, आप तो ऐसे बता रहे हैं कि मतलब सब कुछ ठीक चल रहा है।
नहीं, समस्या होती है, पर वो वैसी समस्या ये होती है कि हम जहाँ पे जाके रजूआत करते हैं ना तो उसका सॉल्यूशन तुरंत आता है। अभी तक के हमारे जितने भी प्रॉब्लम्स आए कि जो प्रॉब्लम्स बड़े से बड़े हो और जाके हमने जब जब रजूआत की है, मैं एज ए जी जी I P C के ओर से देखूंगा तो हमारा प्लेटफॉर्म है, हम कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंडर में आते हैं और हमारा सब सुना जाता है और कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि उसका रिप्लाई ना आया हो, उसका सॉल्यूशन ना आया हो।
ओके,
इसलिए हम उसको समस्या बोल सकते हैं, पर वो सॉल्यूशन होने वाली समस्या ये थी कि जिससे हमें कोई सुनवाई होती है बस।
मतलब सुनवाई होती है, आप ये कह रहे हैं।
अभी तक के जितने भी जीएसटी का प्रॉब्लम हुआ या एक्सपोर्ट के अंदर कोई भी इश्यू हुआ, एक्सपोर्ट गोल्ड नहीं मिल रहा है या हमें कोई भी तरीके की इंपोर्ट के अंदर तकलीफ आ रही है, तो सब अभी आप देखोगे कि लैब ग्राउंड के अंदर हमें बिजली के अंदर दस टका जीएसटी जो लग रही थी, हमने समस्या बताई तो उनका तुरंत सॉल्यूशन हुआ।
हम्म,
तो ये सारे प्रॉब्लम्स अभी सुने जा रहे हैं और उसका सॉल्यूशन आ रहा है।
ओके, ठीक है। डॉक्टर उनियाल, आप, आप फंस गई थी, देखिए इस मुद्दे पर, इस मुद्दे पर आप फंस गई थी, जवाब आप नहीं दे पाई हैं इस मुद्दे पर, क्योंकि चलिए आपने एक ऐसे मुद्दे पर एक ऐसा बयान दे दिया।
इस पे एक, एक बात कह दूं, 2017 में, 2017 नहीं नहीं 2000 मैं जवाब नहीं, मेरा जवाब जनता समझ रही है। 2017 में गारमेंट हब बनाने की बात की थी, कहाँ है वो बता दीजिए। सूरत में गारमेंट हब। जीएसटी के सरलीकरण की बात की थी, कहाँ है वो सरलीकरण बता दीजिए मुझे।
सूरत में मैडम हमारे यहाँ आज करीब करीब ढाई लाख गारमेंट मशीन है, मतलब जो स्टिचिंग मशीन कहते हैं। जो पहले सूरत सिर्फ साड़ी और ड्रेस मटेरियल के लिए जाना जाता था, आज हम हाईएस्ट नंबर ऑफ कुर्तीज़ बनाते हैं सूरत में। और जो अपना जो इंडियन एथनिक वेयर होती है ना, घाघरा चोली, वो सब भी अपना हमारा सूरत का प्रोडक्शन पूरे इंडिया में हाईएस्ट है। आज हमारे यहाँ जो विस्कोस फैब्रिक है उसका highest production in the world Surat करता है।
हम्म,
डेनिम फैब्रिक है उसका second highest production in India Surat करता है। लिनन फैब्रिक है उसका second highest production in India Surat करता है। और सूरत पूरे इंडिया का 65% एम एम एफ जो पॉलिएस्टर फैब्रिक जो बोलते हैं, पूरे इंडिया का 65% सूरत प्रोड्यूस करता है।
ओके,
और सूरत अभी टेक्निकल टेक्सटाइल, होम टेक्सटाइल में भी बहुत आगे बढ़ रहा है। सूरत के लोग, गुजरात के लोग एंटरप्राइजिंग भी है उसमें ऐसा है कि भाई थोड़ा बहुत हमें गवर्नमेंट का सपोर्ट चाहिए, तो सपोर्ट मिलता है तो हमारी स्पीड जो है ग्रोथ की वो बढ़ जाती है।
हाँ। हम्म। डॉक्टर उनियाल, ये आंकड़ों पे बात की है और इसीलिए ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री जो बात कहते हैं कि जो लोग गुजरात को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हम नहीं बोल रहे, ये आंकड़े बता रहे हैं कि गुजरात की इंडस्ट्री कहाँ जा रही है, गुजरात में तमाम जिसको मुद्दा बनाने की कोशिश है, तो कम से कम गुजरात नहीं, अब ये आरोप लगाना तो गलत होगा ना।
नहीं, बहुत बहुत सारे लोगों की समस्याएं जिनको आपने यहाँ नहीं बिठाया है।
और राहुल गांधी भी कल रैली से उन्होंने शुरुआती मीडिया पर अटैक करके करी, समझ नहीं आता कि मतलब जितना ज्यादा कवरेज कांग्रेस को इस वक्त मिल रही है उसके बावजूद मीडिया और सब पर हमला करके क्या मिलता है, क्या मिलता है?
अरे हम तो आपकी हम तो आपकी हिम्मत की बहुत दाद देते हैं, वहाँ ट्रांसलेटर छोड़ के भाग जा रहा है, आप तो फिर भी कवर कर रहे हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
ट्रांसलेटर छोड़ के नहीं भागे थे, मैं वहाँ पे थी, मैं वहाँ पे थी, मैं वहाँ पे थी, मैं वहाँ पे थी।
भाग ही गया ट्रांसलेटर। आप बहुत बहादुर है कि आप फिर भी कांग्रेस को कवर कर रही हैं, वरना तो ट्रांस-,
चलिए
पब्लिक से
ट्रांसलेटर ने हाथ खड़े कर दिए।
ओके,
डिमांड आई थी, पब्लिक से डिमांड आई थी कि वो डायरेक्ट सुन सकते हैं।
चलिए ठीक है, वो तस्वीरें भी सबने देखी। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी खास मेहमान इस डिबेट में आज हमारे साथ जुड़े और गुजरात की और खासकर सूरत की जो तस्वीर है, असली तस्वीर, वो पेश करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो सूरत में जब हम मौजूद हैं और यहाँ पर कपड़े की बात ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? और हमारे साथ जब बेहद ही खास मेहमान मौजूद हो, ऐसी वैसी मेहमान नहीं बल्कि केंद्र में राज्य मंत्री हैं, रेल डिपार्टमेंट भी उनके पास है, कपड़ा डिपार्टमेंट भी उनके पास है, सूरत की बहुत ही जानी मानी नेता भी हैं। और अगर मैं इनके ग्राफ की बात करूं तो देखिए, वार्ड प्रमुख से जब सफ़र शुरू होता है किसी महिला का और राजनीति में वो आगे बढ़ती हैं और बढ़ते बढ़ते सांसद से लेकर मंत्री तक ये सफ़र तय किया है। 2014 के चुनाव में हमारे साथ जो बेहद ही खास मेहमान हैं, उन्होंने 5 लाख से ज़्यादा वोटों से जीत हासिल की थी, एक रिकॉर्ड बनाया था। ये भी जानते हैं ज़रा वो किसका रिकॉर्ड था, दिलचस्पी लगेगी आपको ये जानने में। हमारे साथ दर्शना बेन जी मौजूद हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका दर्शना जी DD news के इस खास कॉन्क्लेव में। किसका रिकॉर्ड तोड़ा था 2014 में आपने?
माननीय पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी के रिकॉर्ड के बाद में पाँच लाख तैंतीस हज़ार एक सौ नब्बे वोटों से मैं जीती थी 2014 का चुनाव। जब हम लोगों ने तय कर लिया था कि नरेंद्र भाई प्रधानमंत्री जी बनेंगे, तो ये सब उनकी साथ में बड़ी हुई हम लोगों के ग्राफ है कि प्रधानमंत्री बनाने के उत्साह में सूरत की जनता ने हर एक सौ में से 76 वोट्स मुझे दिए और वो सिलसिला चलता रहा। उन्नीस के चुनाव में भी ये 76.78% तक रहा। तो ये बैलेंस हम लोगों ने जान संभाल के रखा हुआ है कि यहाँ की जनता भारतीय जनता पार्टी को बहुत पसंद करती है।
तो दर्शना बेन, क्या वजह रही इतना बड़ा रिकॉर्ड, 5 लाख से ज्यादा मत जनता ने आपको दिए?
Surat is the fastest growing city of the world और यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर, यहाँ जो डेवलपमेंट हुआ और इन्हीं के कारण यहाँ पे डबल इंजन की नहीं ट्रिपल इंजन की सरकार है। यहाँ पे आफत भी बहुत आई, प्लेग भी आया, बाढ़ भी आई, डिज़ास्टर बहुत सारे हुए, धरतीकंप भी आया, लेकिन एक फिनिक्स पंखी की तरह सुरतियों का जो मिजाज है वो वहाँ से उभर के उन्होंने अपने आप को आगे बढ़ते हुए आ, काम चालू रखा। तो इसी का परिणाम है कि यहाँ पे लोग मिलजुल कर, जैसे सूरत को मिनी भारत कहा जाता है, एक भी प्रांत ऐसा नहीं है कि जहाँ से लोगों ने यहाँ पे अपना अपनी कर्मभूमि नहीं बनाई। और इसी के कारण ये हुआ है कि ये मिनी भारत वाले मॉडल में जो भी डेवलपमेंट हुआ वो डेवलपमेंट और इसके साथ में सूरत की जनता ने प्यार भी बहुत दिया, प्रधानमंत्री जी के काम को सराहा भी बहुत, और उन्होंने जो जो इच्छाएं व्यक्त की वो क्रमशः उनकी पूरी होती गई।
तो ये जो आपने ट्रिपल इंजन का जो नारा दिया, ये ट्रिपल तीसरा इंजन कौन है?
कॉरपोरेशन है। कॉरपोरेशन हमारा पिरामिड कैसे बनता है, जैसे मेरे कॉरपोरेशन के सभी मेरे कॉरपोरेटर, इसके बाद में मेरे सात एमएलए और इसके बाद में मैं सांसद। तो जब महिलाओं को टिकट मिलती है, जब पहली बार 2009 में टिकट मिली थी तो प्रधानमंत्री जी ने पूरे गुजरात में तीन महिलाओं को टिकट दिया था और 100% रिजल्ट। मैं जो महिला मोर्चा की अध्यक्षा और महामंत्री, हम दोनों तो दोनों को टिकट मिला था, 100% रिजल्ट। इसके बाद में 2014 में ये चार महिलाओं को टिकट मिला और चारों जीत कर आई, और उन्होंने जब अपनी बड़ोदरा वाली सीट खाली करी वो भी महिलाओं को दिया, तो हम लोग तीन में से पाँच हुई। और इसके बाद में जब हम 2019 का चुनाव लड़े तो हम लोग छः थी और छः को छः हम जीत कर आई। तो ये पूरा स्ट्रक्चर जो हमारा बनता है कि जहाँ सातों एमएलए बीजेपी विन होते हैं वहाँ पे ही महिला को टिकट देते हैं, और सिर्फ देने के लिए नहीं जिसका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं होता। जैसे मेरे परिवार में पहले भी कोई नहीं था, इसके बाद भी कोई नहीं आने वाला है, तो ऐसी महिला जो पहले से राजनीति में संगठन के माध्यम से, महिला मोर्चा के माध्यम से जुड़ी है, उनको पार्टी के साथ में मैं बड़ी हुई। जैसे पार्टी बड़ी होती गई, मैं बड़ी होती गई, अपनी विचारधारा को समझती गई, उसको लोगों तक लेके चली गई। जब जब जो भी जिम्मेदारी मिली उसको अच्छे तरीके से निभाया। और इसमें जो हमारी पार्टी विद the difference की जो विचारधारा था थी उसको लोगों तक लेके गई, महिलाओं को इसी तरह तैयार किया। और हम लोग आबादी के आधे लोग हैं, तो महिला जब जुड़ जाती है तो पूरे मन से जुड़ती है, और एक बार जोड़ने के बाद में वो अपना दिमाग नहीं बदलती, और वो ही चीज़ हम लोगों को यहाँ कामयाब रही। हमारे यहाँ दो एमएलए महिला थी, अभी इसके बाद में कॉरपोरेशन में 50 परसेंट महिला है, तो जितनी भी कॉरपोरेटर है और दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी संगठन जो भारतीय जनता पार्टी का है, वो सबसे बड़ी पार्टी के संगठन में जितना महत्व महिलाओं को मिला है कहीं और पार्टी में नहीं मिला। हम लोगों को ऑर्गेनाइजेशन में भी काम करने का मौका मिला। मैं यहाँ जनरल सेक्रेटरी भी रही, फिर मैं केंद्र में भी जनरल सेक्रेटरी रही, जहाँ पे गुजरात मॉडल पे लोग काम करना चाहते थे। स्मृति जी के साथ में हम जब जब हम लोगों ने पूरे देश का ब्यौरा किया तो ये चीज़ लोगों को अच्छी भी लगी कि हमारी पैटर्न पे काम करने लगे। यहाँ पे जब प्रधानमंत्री जी मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने 26 ज़िले और 7 महानगर उस समय थे, तो वहाँ पे महिलाओं के लिए योजना बनाई थी और उसके लिए सम्मेलन करे थे।
हम्म।
वो सम्मेलन में जाना, लोगों को लाना, महिलाओं को लाना और महिलाओं को उनकी योजना के बारे में खुद बताना और उनको आप बताइए कि वो महिला में महिलाओं को कौन सी चीज़ सबसे बड़ी अच्छी लगी होगी। मैं ये 2014 की बात कर रही हूँ क्योंकि आपने बात 2014 से की और 2014 से पहले जब हमने ये प्लेटफॉर्म तैयार किया था, जब महिलाओं को तैयार कर रहे थे तो सबको दो चीज़ सबसे अच्छी लगी कि अगर स्कूल में बच्चा दाखिल होता है तो महिला माँ के नाम का ज़रूर उल्लेख होना चाहिए। मतलब पिता का नाम तो लगता है, लेकिन अगर कोई बच्चा सिंगल मदर है और महिला का नाम लिखना चाहता, माता का नाम लिखना चाहता, वो चीज़ महिलाओं को बहुत अच्छी लगी। दूसरी चीज़ लगी, लगी उनको अच्छी अपने नाम पे घर लेना।
हम्म।
सबसे ज़्यादा घर प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री का आवास, जब किसी भी महिला का सपना होता है घर का, घर का सपना, और सब लोगों ने राजनीति भी बहुत करी, जब भी चुनाव आता है तो ये घर के नाम पे भी राजनीति हुई, लेकिन सच में अगर महिला का नाम लिखने के साथ में जो घर बने, इसमें सबसे ज़्यादा घर महिलाओं को मिले, वो योजना सबसे अच्छी रही। और तीसरी हमारी सबसे योजना अच्छी रही सेल्फ हेल्प ग्रुप, जो हम महिलाओं की शक्ति है। सेल्फ ग्रुप हेल्प ग्रुप के माध्यम से जब हमें रोटिंग फंड मिलता है, जब 15-20 महिला इकट्ठा होते हो जाती है और वो इतना ही फंड उनको सरकार की ओर से मिलता है और अपने आप सशक्तिकरण तरफ आगे बढ़ती है, वो इंडिपेंडेंट हो जाती है, घर पे काम करती है, तो वो घर में सबको जब मदद करती है तो उनका कॉन्फिडेंट लेवल अलग होता है।
हम्म। ओके।
और वही चीज़ है जो गुजरात में महिलाओं का सम्मान, महिलाओं के प्रति आदर, उनकी योजना, और इसके साथ में जब वोटिंग परसेंटेज में आप देखा जाए तो जब भी चुनाव आता है बढ़ चढ़ के महिला प्रधानमंत्री के लिए मतदान करती है।
बिल्कुल, और प्रधानमंत्री के लिए जितना प्यार है महिलाओं के दिल में, उनकी रिस्पेक्ट है, वो सब तो दिखती है, लेकिन आपको नहीं लगता कि ये जो तमाम आपने बात कही, एक जो रेशियो होना चाहिए टिकटों को लेकर, वो हमेशा सवाल खड़े करता है कि जितना जितनी भागीदारी देनी चाहिए वो नहीं मिल पाती, और इस बार भी ऐसा ही हुआ।
पूरे देश में ऐसा होता है कि जहाँ जहाँ राजनीति होती है, जहाँ जहाँ महिला को एक्टिविटी करनी होती है, क्योंकि इसमें अब चुनाव लड़ने का तरीका बदल गया है कि पहले जैसे चुनाव लड़े जाते थे उसके बाद में पैटर्न बदली गई। अब social media, print media, electronic media का ज़्यादा यूज़ हो रहा है, फंडिंग ज़्यादा हो रही है, अपनी पॉपुलेशन के हिसाब से जो माहौल खड़ा होता है, इसके साथ में महिला अगर कंपटीशन में आए तो उनको ये जिम्मेदारी लेने में आ, आ, थोड़ी परेशानी होती है। मुझे ये परेशानी कभी नहीं हुई। सूरत में मैं जब भी चुनाव लड़ी, मैं पार्टी लड़ी, पार्टी के हिसाब से मैं चुनाव और भी पर्सनल चुनाव लड़ी थी। जब मैं राजनीति में नहीं थी और बैंक में लड़ती थी चुनाव, तो बैंक के चुनाव में हार जाने के बाद में मुझे रोना आता था, पंद्रह दिन तक मैं उभर नहीं पाती थी। लेकिन जब भी पार्टी का चुनाव लड़ी, जब 2009 का लगी और इसके बाद में पंद्रह दिन एक महीना का गैप होता है, आराम से सो जाते हैं, क्योंकि उसमें कॉन्फिडेंट होता है कि पूरी पार्टी हमारे साथ खड़ी है। इतने सारे मोर्चे, मोर्चा में सबसे ज़्यादा महिला मोर्चा, युवा मोर्चा, अनुसूचित जाति, लघुमती, तो सात मोर्चे, हमारे कन्वीनर सेल, जितने भी सेल है वो सब एक्टिव है।
हम्म।
अभी दो दिन पहले यहाँ गुजरात में चुनाव के समय में अपने आप लोग आए थे, जो कलाकारों का एक था, तो मैं कलाकार भी थी पहले, तो उनका भी नाता था कि वो लोग चाहते थे कि हम लोग किस तरह से आपसे इन्वॉल्व हो जाए, मैं किस तरह से आपको मदद करूं ये चुनाव में। तो सब लोग अपनी अपनी जिम्मेदारी समझते हुए संगठन सत्ता दोनों साथ में एक दो पहले पर चलती है। जितना नड्डा जी काम करते हैं इतना ही काम प्रधानमंत्री भी करते हैं। तो ये समन्वय बहुत अच्छा है। ये पहले अमित भाई ने सिस्टम करी थी, गुजरात में भी यही सिस्टम है।
हम्म।
तो ये सिस्टम हम लोगों को लोगों तक ले जाने के लिए आसानी देता है।
दर्शना बहन, क्योंकि टेक्सटाइल मंत्री आप हैं, टेक्सटाइल को लेकर जब भी नज़र में कुछ आता है देश में तो सबसे ज़्यादा सूरत सिटी का नाम आता है। आपने खुद ही कहा मिनी भारत। विपक्ष कह रहा है कि सबसे बड़ा जो आरोप लगा रहे हैं कि गुजरात में पिछले 27 साल में धीरे-धीरे करके निवेश होना बंद हो गया और अब निवेश हो ही नहीं रहा, देश में सबसे पिछड़ गया है निवेश के मामले में गुजरात। क्या लगता है?
कल हमारे कॉमर्स मिनिस्टर कैबिनेट और मेरे कैबिनेट सीनियर मंत्री जिनके पास टेक्सटाइल भी है, पीयूष जी यहाँ आए थे। हम लोग करीबन पूरे दिन के दरमियान जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट थे वहाँ से मिले। सुबह शुरुआत करी हम लोगों ने diamond and gem gem and jewellery, जहाँ इनका रोल बहुत बड़ा है।
हम्म।
फिर टेक्सटाइल की बात आई, जहाँ हम तीनों सेक्टर को मिले, वीवर्स को भी मिले, बड़े एक्सपोर्टर्स को मिले, ट्रेडर्स को मिले, दुकानदारों को मिले। जहाँ राजनीति की बात करती है, पिछले पाँच साल के पहले चुनाव में जीएसटी के कारण यहाँ बहुत बड़ा आंदोलन हुआ था, वहाँ लोग टैक्स देने के लिए तैयार नहीं थी, पूरी पार्टी उमड़ पड़ी थी, यहाँ पे लोग आए थे।
हम्म।
उसके बाद में बारह में से बारह और सोलह रूरल की सीटों भी हम लेकर लेके आए थे। तो ये बार भी ऐसा ही है कि निवेश की बात करें, अगर अगर जब इंटरनेशनल लेवल पे अब देखा जाए कि ये कोविड से लोग उभर ही नहीं रहे, वहाँ हम लोग इतने आ, हमारी इकोनॉमी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। हम लोगों ने जो भी योजना करी टेक्सटाइल के लिए और ख़ास करके प्रधानमंत्री जी की सोच थी, जो वेस्टर्न जोन या पूरे हम लोगों के वेस्टर्न जोन जहाँ गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान सब प्रदेश आते हैं, तो वहाँ पे हम लोग मैनमेड फाइबर में पूरी दुनिया यूज़ करती है मैनमेड फाइबर यूज़, और हम लोगों का स्टैक है सिर्फ 25% यूज़, हम लोग उसका स्टैक है। जब हमारा देश है खेती प्रधान देश, तो यहाँ कॉटन बेस्ड इंडस्ट्री है, तो कॉटन के ऊपर ही चलते रहे। यहाँ किसानों की आय दुगनी करने के चक्कर में हम लोगों ने जो पुरानी जो चीज़ें थी वहाँ पे टेक्सटाइल सेक्टर को जो अन्याय हो रहा था उसको भी हम आगे लेके गए। तो कॉटन बेस्ड इंडस्ट्री को छोड़ के मैनमेड, जहाँ यहाँ फार्म से नहीं, यहाँ यान से शुरू होता है, तो यान से फैक्ट्री, फैक्ट्री से फैशन और फैशन से फॉरेन।
हम्म।
तो यहाँ एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है, उनके आंकड़े भी अगर आप निकालेंगे तो कोविड के समय में ये जो चीज़ें मीटिंग होती है वो मुंबई में होती थी, इसके बदले में यहाँ गुजरात में सूरत में हुई।
हम्म।
और उन लोगों ने बोला कि हम लोगों को 100 करोड़ का ज़्यादा ज़्यादा इंक्वायरी है, 400 करोड़ से ज़्यादा बिलियन से ज़्यादा की इंक्वायरी हम लोग कर चुके हैं। और एक्सपोर्ट में जो टारगेट कॉमर्स इंडस्ट्री ने टेक्सटाइल को दिया था 400 बिलियन का, तो उसको हमने 17 दिन पहले हम लोगों ने ख़त्म कर लिया था।
हम्म।
इसमें भी आ, सूरत का रोल ज़्यादा रहा, गुजरात का रोल ज़्यादा रहा। जो मैनचेस्टर कहा जाता था अहमदाबाद, टेक्निकल टेक्सटाइल, जिसके लिए सूरत में जितनी स्कोप है, आर्मी के कपड़े यहाँ बनते हैं, कारपेट यहाँ बनती है, होम फर्निशिंग की चीज़ें यहाँ पे बनती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो टेक वैल्यू एडिशन हुआ टेक्सटाइल में और इसके लिए जो योजना बनी, खास करके आत्मनिर्भर भारत की ओर आगे बढ़ते हुए हमने आज़ादी के अमृत महोत्सव में, अमृत काल में जो प्रधानमंत्री जी की सोच के कारण हम लोगों ने जो योजना पीएलआई स्कीम हम लोग पहले लाए, और इसी के साथ में जो टैक्स में, टैक्स के साथ में एंटी डंपिंग ड्यूटी का जो भी उन लोगों की डिमांड थी वो सेक्टर से बात करके उनका फ़ायदा सूरत को बहुत हुआ है।
हम्म। हम्म। ठीक है, तो ये तो टेक्सटाइल का, तो आपको लगता है कि जीएसटी, जिसको राहुल गांधी ने कल भी मुद्दा बनाया कि जीएसटी की वजह से जो उद्योगपति हैं उनका बार-बार वो नाम ले रहे हैं कि जिनको फायदा पहुंचा रही है सरकार और किसान जिनको नुकसान पहुंचा रही है सरकार, इसमें कोई दम नहीं है जीएसटी वाला।
कल ही रैली थी, कल ही जो लोग वहाँ सामने थे वो कल ऑनर कर रहे थे पीयूष जी का, क्योंकि उस समय भी पीयूष जी आए थे जीएसटी का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, उसके साथ हमारे साथ रहे थे अरुण जेटली जी के साथ में, तो वो लोग खुद बोल रहे थे, वो लोग खुद वो पार्टी छोड़ के हमारे साथ है, वो वीवर्स हमारे साथ खड़ा है और वो खुद तारीफ कर रहा है कि ये जो स्ट्रक्चर बना है राष्ट्र का एक, जिसमें आने वाली पीढ़ी के लिए हमने अच्छे भारत का निर्माण किया है, वो वो भारत के निर्माण में नई पीढ़ी बहुत खुश है, जिसके उसका बिजनेस आसान होगा और उसको ट्रांसपेरेंसी से आगे बढ़ने का मौका मिलेगा।
हम्म। हम्म। तो ये तो टेक्सटाइल की बात है। दूसरा जो मुद्दा है, क्योंकि आपके पास रेल डिपार्टमेंट भी है, बुलेट ट्रेन का नारा बार-बार गुजरात में दिया जाता है, इसलिए सब जानना तो चाह रहे हैं कि बुलेट ट्रेन, लेकिन एक तरफ जब हम बुलेट ट्रेन की तरफ सोच रहे हैं, दूसरी तरफ Vande Bharat, high speed train, तीन अब तक दुखद हादसे हो चुके हैं। आपको लगता है कि हम इसके लिए पूरी तरह तैयार हैं बुलेट ट्रेन के लिए?
देश में?
हम लोग तैयार हैं और लोगों को धीरे धीरे आदत हो जाएगी। देखिए, इसमें मैं विषय के अंदर में राजनीति नहीं करना चाहती, लेकिन जब वो वंदे भारत ट्रेन बनी, वो कोच फैक्ट्री में मैं गई थी, वहाँ आप मेरे जैसी आप महिला काम करती है। जब वंदे भारत का पहला लॉन्चिंग, टू वर्जन का लॉन्चिंग हुआ गांधीनगर से मुंबई का, वो सफ़र के दरमियान प्रधानमंत्री ने कई महिला, कई लोगों से बात किया जो उन्होंने इन्वॉल्व थी, जो ये ट्रेन बनाने के लिए। उन्होंने बोला कि मैंने क्या ज़्यादा काम तो नहीं दे दिया, 160 की गति से काम हो रहा है। बोला नहीं, हम तैयार हैं, हम लोग 200 की गति से काम करने के लिए तैयार। जापान टेक्नोलॉजी के साथ में बुलेट ट्रेन के कारण जो हुई है, ये टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करने के कारण हमारे इंजीनियर्स इतने तैयार हुए कि ये पायलट प्रोजेक्ट में ऐसा होता है कि हम लोग यहाँ पे कुछ टेक्निक लाते हैं, लेकिन फिर जब हमारी जनरेशन ये रेडी हो जाती है, जहाँ पे ऐसा होता है कि हमारे इंजीनियर्स, हमारे टेक्नीशियन वहाँ जब जुड़ जाते हैं और उनसे ज़्यादा, उनसे अच्छा और उनसे जल्दी वो तैयार करने लगते हैं, तो वो जो इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी हो जाएगा। पहले हम लोग आठ किलोमीटर की, मतलब आठ पिलर बनते थे एक महीने में, अभी सौ पिलर बन के खड़े हैं। हम लोग छब्बीस से पहले ट्रायल दे देंगे सूरत से बिलीमोरा के बीच में। इसके पहले, इसके बाद में जो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए उनके स्टेशन चाहिए, उनका डबलीकरण, उनका केबल, उसका कवच का यूज़, ये सब होने लगा है। इसके साथ साथ में वंदे भारत का जो आप लोगों ने यूज़ देखा होगा, जितने भी फॉरेन अभी लोग आते हैं या फॉरेन से आते हैं, क्योंकि सूरत की पृष्ठभूमि में ऐसा है, रूरल वाले लोग जो यहाँ पे आते हैं शादियों में, वो सब फ़ोन करके बताते हैं कि ये ट्रेन की कल्पना हमने करी नहीं थी। जब ये हिमाचल में भी चली, जो पहाड़ी क्षेत्र में चली, और फिर कर्नाटक में भी चली, और हम लोगों ने आज़ादी का अमृत काल में पचहत्तर ट्रेन का वादा किया है, वो हम पूरा करेंगे। पूरी इकोसिस्टम से काम कर रहे हैं, क्योंकि गति शक्ति भारत के मॉडल की तरफ आगे बढ़ते हुए जो कई ऐसे बड़े-बड़े प्रोजेक्ट थे जो सालों से जिसका खात मुहूर्त यही राहुल गांधी और सोनिया जी के कार्यक्षेत्र में हुआ था, लेकिन उसको आगे बढ़ाने का काम अगर किसी ने किया है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने किया है। क्योंकि अगर इसमें उनको पावर चाहिए, उनको लैंड एक्विजिशन चाहिए, उनको बहुत सारे डिपार्टमेंट चाहिए, उसकी इकोसिस्टम के लिए जो चीज़ चाहिए वो हम लोगों ने गति शक्ति मॉडल के माध्यम से ये हम लोगों ने फुलफिल कर लिया है।
दर्शना बेन, क्योंकि आप टेक्सटाइल से लेकर तमाम विषयों पर यहाँ पर बता रही हैं, सूरत में बैठकर हम गुजरात की छवि देखने की कोशिश कर रहे हैं। बार बार एक सवाल इस पूरे चुनाव कैंपेन में आम आदमी पार्टी भी उठा रही है, उस पर तो मैं दोबारा से आऊंगी आपके पास, लेकिन ये जो 3.5 लाख करोड़ रुपए के कर्ज की बात बार बार हो रही है कि कहाँ गया ये पैसा, अगर फ्री भी कुछ नहीं दे रही है सरकार, कोई ऐसी स्कीम नहीं है, तो आखिर इतना कर्जा कैसे चढ़ गया?
नहीं तो आप सिर्फ गुजरात के आंकड़े क्यों देते हैं, बाकी स्टेट के आंकड़े क्यों नहीं देते? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में गुजरात फर्स्ट आया। जिस दिन भी वो जो हमारे पैरामीटर्स है कि जहां स्टेट का प्रोग्रेस नापा जाता है, आज ही प्रधानमंत्री जी ने जो पचहत्तर हज़ार नौकरियां की बात चल रही थी, इकहत्तर हज़ार नौकरियां जो आई, इसमें गुजरात ने सबसे ज़्यादा युवाओं को नौकरी दी है। तो ये जो पैरामीटर की बात है, और ये इसमें सिर्फ आप कर्जे की बात कर रहे हैं, लेकिन इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर में कितना डेवलपमेंट हुआ, कितना निवेश आया, कैसे हमारे स्मार्ट शहर, ये सूरत की बात करिए। कल पीयूष जी बता रहे थे कि हमारे मुंबई में, महाराष्ट्र में 55 फ्लाईओवर बने थे, तो हम लोगों ने सोचा था कि बहुत बड़ी बात है जो आज तक पूरे नहीं हुए, और यहाँ 118 फ्लाईओवर थे।
हम्म।
उन्होंने कल 25 गिने कि अगर सूरत के एक कोने से दूसरे कोने में जाना है तो ये स्मार्ट सिटी का जो कंसेप्ट है, यहाँ स्मार्ट सिटी में जो जो चाहिए सुविधा, वो पूरे भारत के लिए जो एक माइलस्टोन है कि यहाँ पे सीखने आते हैं लोग। अर्बन मिनिस्ट्री भी यहाँ से आती है, हमारे ही लोग हैं, इंजीनियर्स है, हमारे ही कॉरपोरेशन के अधिकारी है जो बार बार ये स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट में वहाँ प्रेजेंटेशन देने जाते हैं।
हम्म। हम्म।
स्वच्छ सिटी का विरुद्ध देखिए कि वो प्रजा का इन्वॉल्वमेंट देखिए कि दूसरी बार इतने बड़े शहर में स्वच्छ भारत में सूरत का नंबर दूसरा आया। तो इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट हो, सुविधा देने की बात हो, सबको घर देने की बात हो, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री आवास सबसे ज़्यादा सूरत में है, यहाँ झोपड़पट्टी है ही नहीं, तो हम लोगों ने ये वो पूरा ज़ीरो कर लिया है।
हम्म।
रेलवे ट्रैक के पास में इतनी सारी जगह थी, अब देखिए कहीं पे भी रेलवे के पास में जो एनक्रोचमेंट होता है, ये चीज़ खाली करा के देखिए।
हम्म।
अब कई राज्यों में जाएंगे वो देखेंगे कि वहाँ पूरा एनक्रोचमेंट है। यहाँ सूरत में एनक्रोचमेंट में भी एक भी हर्डल नहीं आया, वो जगह खाली होगी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया और वही लोगों को ये आवाज़ भी मिल गए। तो ये जो सिस्टम है यहाँ एक भारत श्रेष्ठ भारत का श्रेष्ठ उदाहरण है, वो सबसे ज़्यादा सूरत में है। सूरत के लोगों ने बहुत शांति देखी है, बहुत अच्छे से उन लोगों ने अपना बिजनेस एक दूसरे से किया है। अभी देखिए गोरखपुर और यूपी और बिहार में जितने भी लोगों को अपने टेक्सटाइल का बिजनेस करता है, करना है तो पूरी ट्रेन चलती है यहाँ से। तो ये पूरी ट्रेन का कैसे यूज़ होना चाहिए, फ्रेट का कैसे ज़्यादा यूज़ होना चाहिए, इंडस्ट्रियल बेल्ट देख लीजिए हम लोगों का, एयरपोर्ट का डेवलपमेंट देखिए, कोई एक डेवलपमेंट, एक एयरपोर्ट का डेवलपमेंट, जब 2009 में हम चुनाव लड़े थे ऑल्टरनेट डे पर एक फ्लाइट और आज 55 से ज़्यादा फ्लाइट, तो 250% का ग्रोथ अगर किसी सिटी का हुआ है तो सूरत का हुआ है।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म। ठीक है, मैं दो तीन सवाल पूछूंगी, फिर मैं ज़रा यहाँ पर जो ऑडियंस है उनसे उनके पास जाना चाहूँगी। कोविड के समय में जब सब लोग लॉकडाउन लगा हुआ था, आपकी भी कुछ तस्वीरें आई कि किस तरह किचन में आप खाना भी बना रही हैं, आप एक गृहिणी की तरह काम भी कर रही थी। महंगाई एक मुद्दा लगता है जब आप किचन में जाकर देखती हैं, जो सबसे बड़ा मुद्दा इस चुनाव में विपक्ष बना रहा है?
आपको नहीं लगता? मतलब जब हम लोगों की पहली, जब हम पहले सब्जी सोने के भाव देखिए, जब शुरुआत में मेरी शादी हुई थी कब क्या भाव था, इसके बाद में क्या हुआ, आज कैसे हुआ, तो सभी चीज़ों में भाव तो बढ़े हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं बढ़े हैं। और दुनिया के पैमाने पे देखा जाए तो जो यूके की, ब्रिटेन की सबसे बड़ी इकोनॉमी के पछाड़ के हम पाँचवें नंबर पे आज खड़े हैं। तो ये अ, अमेरिका में देखिए, जब वर्ल्ड टूर पे लोग जाते हैं या तो यहाँ कोविड के बाद में सब भी सब लोग गए, सबसे ज़्यादा ये बार सूरत के लोगों ने भारत में घूमना पसंद किया, क्योंकि अभी कई कंट्री ऐसे हैं कि जहां कोविड से लोग उभरे ही नहीं हैं, तो वहां कोविड से उभर के आगे बढ़ना, इंफ्रास्ट्रक्चर को, अपने बिजनेस को आगे ले जाना और इसके साथ साथ में चलना।
हम्म।
यूक्रेन वॉर के कारण जो महंगाई में या पेट्रोल के दाम के ऊपर जो इफेक्ट इनडायरेक्ट हुआ है सभी कंट्रीज़ को हुआ है। कल ही आप स्टेटमेंट उसका देख लीजिए। और इसके उभरने के लिए पिछले महीने ही जो हम लोगों का जो महंगाई भत्ता जो आंकड़े आए, कल पीयूष जी बता रहे थे कि इसमें भी हम लोगों ने कम किया है जो खरीदारी के लिए। तो ये मुद्दा इसीलिए नहीं बनता है कि पूरी दुनिया इससे जूझ रही है, लेकिन इसके उभर के आगे आने में सबसे बड़ा रोल रहा भारत का और प्रधानमंत्री का। जी ट्वेंटी समिट होने जा रही है, अब देखिए पूरी दुनिया की नज़र इसके ऊपर है। जब इतना भरोसा उन्होंने किया है तो ये भाजपा की सरकार भरोसे से चल रही है।
दर्शना बहन, बीच में मैंने अभी आम आदमी पार्टी का नाम लिया तो आप हंसी थी, वो उसकी क्या वजह?
नहीं, इसलिए कि कॉरपोरेशन के चुनाव के समय में कुछ स्थानीय मुद्दों के कारण ऐसा होता है और कांग्रेस यहाँ है ही नहीं, तो वहाँ उसके मुवत उनके पास चले गए और वहाँ जाने के बाद में वो लड़कियाँ हमारे पास आ गई है, उन्होंने क्या गलतियाँ करी है। अगर मैं चाहती थी कि आप लोग अपने शो में ऐसी लड़कियों को बुलाइए जो पार्टी छोड़ के हमारे साथ आई है, उसका सोशल मीडिया अकाउंट भी आज तक उनके पास में है।
हम्म।
देखो, अगर आप कहीं पे जाते हो तो आपकी सोशल मीडिया तो आप मैनेज करते हो, उन्होंने तो पूरा उनके ऊपर कब्जा कर लिया है। तीन लड़कियां आई हैं हमारे पास, तीनों लड़कियों का आप एक बार इंटरव्यू कर लीजिए जो आप पार्टी छोड़ के हमारे पास आई है।
हम्म।
तो ये चीज़ अब बार-बार नहीं होगी, अगर उनको मौका मिल जाएगा तो ये चीज़ हम लोग ज़मीन पर है, हम लोगों ने लोगों के बीच में रहे हैं, कोविड के समय में भी लोगों ने बहुत सारी लोगों की सेवा करी है। इसके बाद में भी ऐसा हुआ, स्थानीय मुद्दों के कारण चुनाव कई कई पार्टियां लड़ती हैं, लेकिन जब गुजरात की बात आती है, गुजरात की अस्मिता की बात आती है, महिलाओं के सम्मान की बात आती है, सब लोग ये मुद्दे को पीछे छोड़ के आगे जाएंगे। क्योंकि अस्मिता में तो ये देखा जाए कि ये आम पार्टी के लोगों की जबान जो है, जो महिलाओं के प्रति आपको पसंद आई क्या? सौ साल की माता को राजनीति में घसीटना, उसके लिए कुछ अनाप शनाप बोलना, ये संस्कृति हमारी नहीं है। और गुजरात की संस्कृति की अस्मिता की बात आएगी, हम लोग जो ये कैंपस में बैठे हैं, ये नर्मद का कैंपस है, नर्मद नाम दिया गया था गुजरात की अस्मिता और गुजरात गौरव बढ़ाने वाला गीत जो है ना, जो हम लोग गुजरातियों को सम्मान देता है, ये यहीं से शुरू हुआ है। तो ये गुजरातियों की पहचान है, जो उसके थे उसको जो ठेस पहुँचाएंगे उसको वो लोग कभी माफ़ नहीं करेंगे।
भाषा तो कांग्रेस के नेता भी ऐसी इस्तेमाल कर रहे हैं।
उनका संस्कार उनको मुबारक। हम लोगों को जो ट्रेनिंग मिली है, हम हमारे जो संस्कार है, हमारे जो प्रोटोकॉल हुआ, हम लोग उसी तरह से आगे बढ़ रहे हैं कि महिलाओं के प्रति कैसे सम्मान रखना, कैसे आगे महिलाओं को लेके जाना, महिलाओं को राजनीति में सिर्फ चेहरा ना बनाते हुए सिर्फ उनका किस तरह से उनको प्रमोशन किया जाए, किस तरह से उनमें जो कलाएँ हैं या तो उनमें जो आर्ट है या तो उनके पास में जो खूबी है उसको कैसे उजागर किया जाए, तो ये सबके लिए काम है। आपने पूछा तो मैं बता दूं कि पूरे देश में एग्रीकल्चर के बाद में सबसे ज़्यादा लोगों को काम देने वाला क्षेत्र टेक्सटाइल है और टेक्सटाइल में सबसे ज़्यादा महिला जुड़ी है और यही जगह पे है जहाँ पे महिला घर पे बैठ के काम करती है, जो हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट की काम करते हैं, घर पे बैठ के महिला काम करती है, अपने आप को आत्मनिर्भर बनाती है, वो चीज़ भी यहाँ पे ही है।
दर्शना बहन, एक और सवाल इसी से जुड़ा हुआ, क्योंकि आपने ये बात कही, जो तस्वीरें बार बार वायरल की जा रही हैं दोनों ही पार्टी की तरफ से, भीड़ की तस्वीरें हैं कि किस तरह जनता का हुजूम उनको सुनने के लिए आ रहा है। रोड शो में भगवंत मान हो, अरविंद केजरीवाल हो, लोग आ रहे हैं, ये भीड़ क्या जता रही है फिर?
देखो, आप तो मुझे भी आक्षेप करेंगे, लेकिन मैं जानती हूँ यहाँ बैठी हुई सब पब्लिक को पता है, कई तंत्री भी बैठे हैं। मैं मैं जानती हूँ कि राजनीति के समय, मतलब जब चुनाव का समय होता है तो ये फ़ोटो नहीं छापने चाहिए, लेकिन मैं तो सामान्य फोटोग्राफर की लड़की हूँ। आज ही मैंने मेरे चुनाव के दौरान जिसमें आपका टाइम बदला गया, उस समय मैं जहाँ रैलियाँ कर रही थी वहाँ पर आप पार्टी के कार्यालय पर ताला लगा हुआ था और मेरे साथ में भीड़ थी, तो क्या आप उसको गलत बोलेंगे? ये सच बात है। वो जो खुद तस्वीर मैंने निकाली है वो चीज़ आज मैंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे डाली है। अगर एक बार चाहे तो यहाँ के लोग भी वो आ, मतलब प्रिंट मीडिया वो दिखा सकती है कि सच में है कि नहीं ये चीज़। वहाँ पे वो जो उनका गुब्बारा फूट चुका है। कल मैं पीयूष जी के साथ गई, हम लोग कई बार ऐसा हुआ फ्लाईओवर टू फ्लाईओवर चाहे बहुत सारे कार्यालय आए, तो उन्होंने बार बार पूछा कांग्रेस कार्यालय कहाँ पे है, क्यों यहाँ पे कुछ लोग नहीं है, आपका कार्यालय कहाँ गया। सभी जगह के फ़ोटो मेरे पास है। अगर मैं सामान्य एक सामान्य फोटोग्राफर की लड़की यहाँ तक पहुँची हूँ, मेरे मोबाइल में से आपको मैं फ़ोटो दिखा सकती हूँ, ये कार्यालय पे ताले लगे हैं। तो कार्यकर्ता की भीड़ करना, वो एक ही भीड़ हर जगह पे जाना, हर कैंडिडेट के पास जाना और वो चुनाव में अपना एक माहौल खड़ा करना, वो चीज़ नहीं है। और हमारे यहाँ पन्ना प्रमुख से लेके हम लोग ने पूरी, अगर मैं मंत्री भी हूँ, रेल मंत्री, लेकिन मेरा 78 नंबर के बूथ पे मेरे वार्ड में मेरे 1500 वोट में से सबसे ज़्यादा कितने वोट आए उसकी मीटिंग करनी मेरी जिम्मेदारी है। तो ये हमारी पार्टी का कल्चर है, हमारे सब कार्यकर्ता लगे हुए हैं, तो हम लोग ज़मीन पर है और वो लोग मीडिया पे है, वही है।
हवा हवा हवाई कह रही हैं आप। दर्शना बहन, क्योंकि कांग्रेस का आपने जिक्र किया, अशोक गहलोत जो यहाँ पे लगातार पिछले कई महीनों से डेरा जमाए हुए हैं, एक महिला होने के नाते आपसे सवाल पूछूंगी, एक बहुत ज़्यादा चर्चित अभी इस वक्त जो केस चल रहा है उसको लेकर अशोक गहलोत ने कल एक बयान दिया और वो ये बयान दे रहे हैं और निशाना आपके ऊपर साध रहे हैं, मतलब बीजेपी पर, कि आफ्ताब ने जिस तरह से जो श्रद्धा मर्डर केस हुआ उसको आप लोग सिर्फ सांप्रदायिक चश्मे से देख करके इस चुनाव में इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। उनका कहना था ये तो एक दुर्घटना थी और सालों साल से ऐसा होता आया है, इसमें नई बात क्या है?
देखिए, ऐसे जितने भी केस हुए हैं आज तक, इसमें किन्होंने राजनीति करी, हमने करी या उन्होंने करी? जब भी चुनाव आते हैं तो ऐसे किस्से पकड़ के राजनीति करने का काम उन लोगों का है और हम लोगों का काम है सच्चाई लोगों तक ले जाना। और सच्चाई में आज नार्को टेस्ट हो रहा है आज उसका भी, और लोगों को पता है। और आप जितना कुछ दिखाती है ना, अब कैसा था, पहले चुनाव लड़े जाते थे तो लोगों को पता नहीं थी ग्रास पे क्या होता, अब तो सबके पास मोबाइल है। हमारी तो फोटोग्राफी की दुकान बंद हो चुकी है, कोई फ़ोटो खिंचवाने स्टूडियो पर आता नहीं है, लेकिन सबके हाथ में जितने भी मोबाइल है वो मोबाइल से सब खींचना शुरू कर लेते हैं। तो ये जो चीज़ दिखती है उसी के बारे में बात होती है। किसी की बयानबाजी के साथ में लोगों को ये पता चल जाता है कि भाई क्या हुआ, राम मंदिर के नाम पर उन्होंने कितनी राजनीति करी है, स्कूल के मॉडल के नाम पर कितनी करी है, ये जो हमारे यहाँ सूरत में भी करी है, उन्होंने दवाखाना के नाम पर कितनी राजनीति करी है। एक भी सेक्टर ऐसा नहीं छोड़ा जहां उन्होंने राजनीति नहीं करी। मैं दिल्ली में 2009 में गई थी, मैं यहाँ मल्टी स्टोरीज में रहती थी। मैंने सोचा मैं वहाँ बंगला साउथ एवेन्यू का ले लूँ, वहाँ पे गार्डन होता था क्योंकि मेरे ससुर 90 ईयर्स के थे, तो हम लोगों ने सोचा हम यहाँ रहेंगे। वहाँ ड्रेनेज का पानी वहाँ आ रहा था, मतलब वहाँ की हवा देखिए, ये फ़ोटो मैंने डाली है। तो मैं यहाँ भी मल्टी स्टोरी में रहती हूँ, अब तो मैं वहाँ भी, भी मल्टी स्टोरी में रहती हूँ, तो दोनों की हवा का फ़र्क देख लीजिए कि कैसी दिल्ली है और यहाँ क्या है। तो गुजरात में राजनीति करने, मैं तो गुजरात के पहले गोवा के चुनाव में मेरी जिम्मेदारी थी, मैं 40 दिन रही। मैंने जो देखा कि वहाँ एयरपोर्ट पे उतरने के बाद में जहाँ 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 इतने बड़े पोस्टर्स, आपको लगा ये फंड कहाँ से आएंगे, वहाँ तो ममता ममता के भी बैनर थे, एक भी जगह डिपॉजिट भी गुल हो गई। अब कैंडिडेट जीतना तो दूर, उनकी डिपॉजिट भी नहीं आई, और वो अपनी राजनीति अपने को पार्टी के स्टेटस के हिसाब से अपनी पार्टी का नेशनल स्टेटस मिल जाए इसलिए वो लोग राजनीति करते हैं। हिमाचल से उन्होंने विड्रॉल कर लिया, अब गुजरात में उनको मौका मिल गया है तो गुजरात की जनता उसका जवाब दे देगी। गुजरात की नहीं, सूरत की जनता ही दे देगी। और सूरत में जितने भी उनके लीडर्स हैं वो मेरे क्षेत्र से, मेरे सातों कैंडिडेट इतने मजबूत हैं, जो सातों रिपीट है, वो ज़मीन पर है, इसमें से 3 मंत्री है, और हम लोगों ने कई दिनों से हम लोगों के बीच में बसे हुए हैं, हम उनकी डिपॉजिट गुल कर देंगे।
गुजरात से इतना प्यार क्यों हो गया अरविंद केजरीवाल को? क्यों बार बार गुजरात गुजरात सबसे?
वो तो Gujarati पूछने की भी सीखने भी कोशिश करते हैं। दिल्ली में भी हम लोगों ने बहुत ऐसा माहौल देखा है, हम लोगों को देखकर लोग केम छो मजामा छो ऐसा करते हैं, तो उनको और ज़्यादा आ जानी चाहिए थी। इतना छः महीने से दौरा है तो तो उससे ज़्यादा तो सोनिया जी ने अच्छा हिंदी सीख लिया है, तो अभी तक वो Gujarati सीख नहीं पाए हैं। तो गुजरात के प्रति प्रेम क्या है, अच्छा लगा होगा उनको, लगा होगा कि गुजरात मॉडल मुझे कहीं और लेके जाना होगा, तो सीखने आते होंगे।
हम्म। गुजरात मॉडल से वो अडॉप्ट कर रहे हैं, वो तो दिल्ली मॉडल की बात कर रहे हैं।
नहीं, हम लोगों को तो दिखता नहीं है दिल्ली मॉडल, उनको गुजरात मॉडल अच्छा लगता है, इसलिए वो लोग बार बार आते हैं। यहाँ पे फ्लाइट की कनेक्टिविटी इतनी अच्छी है, उड़ान स्कीम इतनी अच्छी है, लोगों का प्यार, खाना बहुत अच्छा खिलाते हैं लोग, यहाँ साफ़ सुथरा शहर है, साफ़ हवा है, तो उनको तो वैसे भी आ, सर्दियों में थोड़ी उनकी तबीयत बिगड़ जाती है, वहाँ जाना पड़ता है सेंटर पे, तो इसके बदले में ये साफ़ हवा में रहेंगे तो अच्छा रहेगा उनको।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है दर्शना जी, मैं ज़रा ऑडियंस के पास जाऊंगी, कुछ सवाल अगर ऑडियंस भी आपसे जानना चाहती हैं। जी।
Good evening ma'am. आपने बताया कि जो आपकी तीन लड़कियां आपके पास आई थी उनका सोशल एक्सेस अभी भी उन लोग के पास है, तो ये एक मूलाधिकार पे हुए अ, हमला हुआ उनके, तो आ, जब आपके पास आई तो आपने फिर उनके लिए क्या कदम उठाया?
उन्होंने नए अकाउंट खोले हैं, उन्होंने अपना बीजेपी का अकाउंट खोला है, जो रूता काकड़िया करके लड़की है, उसी ने ये स्टोरी मुझे बताई है कि भाई हम लोगों के उनको हर रोज़ दिया जाता था कि दस फोटो डालना है, ये करना वो करना है। तीनों लड़की अभी मेरे क्षेत्र में चुनाव लड़ी है, भावना सोलंकी है, उनके फादर की डेथ हुई है, और तीसरी लड़की है वहाँ पे कतारगाम में आई हुई है। आप आज भी देखिए कि वो जो सोशल मीडिया पर इतनी एक्टिव लड़कियाँ थी, पढ़ी लिखी थी, वो हमारी पार्टी में आ चुकी है, हमारे साथ खड़ी है आज।
हाँ, पर उन लोगों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया आपने?
क्या एक्शन लेना, मतलब सोशल मीडिया पे वो उन्होंने नए अकाउंट खोल लिए, वो अपने बीजेपी के साथ में है, वो उन्होंने अपने उन्होंने बोला कि भाई अगर आप पार्टी के साथ में वो जुड़ी हुई थी तो ये पूरे जितने भी अकाउंट है इसमें से फेक अकाउंट के माध्यम से कुछ ना कुछ चलता रहा होगा।
यही यही का।
हमारी IT की टीम इतनी मजबूत है, हम लोगों के कार्यकर्ता, हमारे बीजेपी के युवा मोर्चा, महिला मोर्चा, सब अपनी अपनी सोशल मीडिया की टीम चलाते हैं, लेकिन ऐसे किसी के अकाउंट से कुछ उठा के कुछ नहीं करते।
ठीक है, thank you, thank you. अंत में चलते चलते, क्योंकि सोशल मीडिया की आप बात कर रही हैं, राहुल गांधी कह रहे हैं कि चुनाव जो है आजकल सोशल मीडिया की जो कंपनियां हैं वही किसी को जिता भी सकती हैं, हरा भी सकती हैं। आपको भी लगता है ऐसा कि सोशल मीडिया इतना ज़्यादा प्रभावशाली हो चुका है?
नहीं, प्रभावशाली तो है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लोग जितना भी वहाँ पे आ गए, जैसे सब लोगों को अभी पता चलने लगा है कि व्हाट्सएप से news के ज़्यादा हम लोगों को जो अफवाहें फैलती है, क्योंकि एक वायरल हो जाता है धड़ाक से, लेकिन उसके बदले में उनकी ऑथेंटिसिटी को तपास कर उनको निकाल कर बाद में उसके ऊपर भरोसा करना चाहिए। तो ये भी हो रहा है, ऐसा नहीं है कि ये चीज़ें नहीं चलती है। और सोशल मीडिया में बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जैसे इंस्टाग्राम की स्टोरियाँ हैं, ट्विटर हैंडल है, और इसके साथ में प्रिंट मीडिया तो अभी भी ऐसे बैठी हुई है। ऐसा तो नहीं है कि प्रिंट इंडिया ने अपना रोल ख़त्म नहीं किया। वो जो प्रहरी है, समाज के तीसरे प्रहरी है, उन्होंने अपना रोल कायम रखा है। तो इनके प्रति सम्मान रखने वाली भी आ, कई आ, लोग हैं जो सुबह का अखबार का अखबार की राह देखते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया दर्शना बेन, इतना आपने सभी सवालों के बेबाकी से जवाब दिए और ख़ास तौर पर जो महिला होने के नाते जो आपने अपना सफ़र तय किया है उसके बारे में भी आपने जवाब दिया। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे Show में आने के लिए।
Thank you.
नमस्कार, कितना बदला गुजरात इस DD Conclave में आपका एक बार फिर स्वागत है। हम लगातार जो दक्षिण गुजरात है, गुजरात है, सूरत है, वहां के तमाम मुद्दों पर बात कर रहे हैं और इस वक्त हम सूरत में हैं, सूरत की वीर नर्मद यूनिवर्सिटी के प्रांगण में हैं। और जब सूरत की बात चलती है तो हालांकि 27 साल इस चुनाव की अगर बात करें तो एक बड़ा मुद्दा यह है कि 27 साल से बीजेपी यहां सरकार में है, शासन में है। क्या कांग्रेस अपनी वापसी कर पाएगी? 27 साल का बीजेपी का जो शासन है, गुजरात जिस तरह से 27 सालों से बीजेपी का गढ़ बना हुआ है, किला बना हुआ है, क्या कांग्रेस उस गढ़ में सेंध लगा पाएगी, बीजेपी के किले को तोड़ पाएगी? ये तमाम चीजें चर्चा में हैं। लेकिन मैंने कहा 27 साल से बीजेपी यहां शासन में है, लेकिन मुझे याद है सूरत जो है देश भर में उसकी जो चर्चा हुई थी, अगर पिछले 27 साल को छोड़ दे, 27 साल से पहले देखें तो उन्नीस सौ चौरानवे में, 1994 में सूरत देश भर में चर्चा का विषय बना था। और वो चर्चा का विषय इसलिए बना था क्योंकि जो देश के कई राज्यों में भयंकर प्लेग आया था और सूरत की जो तस्वीरें आती थी उस वक्त अखबारों में, टेलीविजन मीडिया तो उस वक्त नहीं था, जो अखबारों में तस्वीरें आती थी उनमें बहुत भयंकर तस्वीरें आती थी। और ये कि सूरत इतना गंदगी से भरा शहर था कि प्लेग के कारण यहाँ पे 50 से ज्यादा लोगों की जान गई थी, 50 से ज्यादा लोगों की यहाँ पर मौत हो गई थी। लेकिन उसके बाद सूरत की सूरत बदल गई। सूरत ने अपने आप को बिल्कुल बदल कर दिखा दिया। वो जो शहर जो गंदगी के ढेर पे बैठा वो सूरत था, उसने प्लेग के उस महामारी से, उस चैप्टर से सबक लेते हुए सूरत ने अपने आप को बिल्कुल बदल दिया। और उसके बाद आज सूरत देश के जो सबसे अग्रणी जो शहर हैं उनमें से एक है सूरत, जो न सिर्फ सूरत के लोगों को बल्कि देश भर के लोगों को रोजगार देता है। यहाँ उत्तर प्रदेश के, उड़ीसा के, राजस्थान के, बिहार के बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर आते हैं, यहाँ की डायमंड इंडस्ट्री में और यहाँ का जो कपड़ा कारोबार है उसमें काम करते हैं। तो सूरत जो है, कह सकते हैं सूरत की सूरत बदल गई है पिछले सालों में। लेकिन आज का हमारा विषय भी यही है, 27 साल सूरत का कितना बदला सूरत हाल, इसी पर हम चर्चा करेंगे। एक वो दौर था गंदगी के ढेर पे था, वहां से सूरत बदला, लेकिन उसके बाद 27 सालों में सूरत कितना बदला। और यह भी बता दूं मैं, सूरत बड़ा इंपॉर्टेंट है चुनाव की दृष्टि से। 16 सीटें हैं यहां पर डिस्ट्रिक्ट में, लेकिन बीजेपी का ऐसा गढ़ है कि 16 में से 15 सीटें बीजेपी ने पिछले चुनाव में भी तमाम तरह की चीजें यहां दिख रही थी, जीएसटी का असर था, व्यापारी नाराज थे, ऐसी तमाम खबरें आ रही थी। उस सबके बीच बीजेपी ने 15 सीटें यहां पर जीती थी और साउथ गुजरात में 35 में से 25 सीटें जीती थी। लेकिन इस बार क्या चुनौतियां हैं और सूरत की सूरत सूरत हाल कैसे बदला, इसी सब पर चर्चा करेंगे। परिचय करवा दूं, मेरे साथ इस पैनल में जो लोग मौजूद रहेंगे, जोरदार तालियों के साथ जगदीश पटेल जी का स्वागत कीजिए। जगदीश पटेल जी बीजेपी के प्रवक्ता हैं और सूरत शहर के मेयर रह चुके हैं, पूर्व मेयर हैं जगदीश पटेल जी के। और सूरत की जो सूरत बदली थी उसमें भी वो एक मेयर साहब का हाथ था इस प्लेग के बाद जो है जो कुछ हुआ था। मेरे साथ निशित देसाई जी हैं, स्वागत कीजिए तालियों के साथ। निशित देसाई जी लॉयर हैं और कांग्रेस के प्रवक्ता हैं निशित देसाई जी। मेरे साथ मनोज मिस्त्री जी हैं, गुजरात गार्डियन के संपादक हैं, यहाँ के वरिष्ठ पत्रकार हैं और यहाँ की नब्ज को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। तालियों से स्वागत मनोज मिस्त्री जी का। और जिस नर्मद यूनिवर्सिटी में हम बैठे हैं वहां के शिक्षाविद हमारे साथ हैं प्रोफेसर दिग्विजय सिंह ठाकुर, इनका भी स्वागत कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, स्वागत आप लोगों का इस चर्चा में जुड़ने के लिए। मैं सबसे पहले जगदीश पटेल जी आप ही से पूछता हूं, सूरत की वो सूरत तो बदल गई, लेकिन 27 साल में सूरत क्या बदला है? क्योंकि सूरत हमेशा आपको बड़ी थंपिंग मेजोरिटी देता रहा है, इसलिए सूरत के प्रति आपकी जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है। लेकिन क्या सूरत उतना बदल पाया जो लोगों की अपेक्षाएं थी, आशा, आकांक्षाएं थी?
निश्चित ही सूरत इन 27 सालों में बहुत बदला है और इसीलिए शायद बार बार हर एक चुनाव में, वो चुनाव चाहे लोकल बॉडी इलेक्शन हो, चाहे असेंबली का इलेक्शन हो या पार्लियामेंट का इलेक्शन हो, हर बार ये पॉजिटिवली बदला है।
हम्म
इसीलिए भारतीय जनता पार्टी को आ, सारे लोग चुनकर वहाँ भेज रहे हैं। अब बदलती हुई सूरत, जिन्होंने सत्ताईस साल पहले सूरत देखा है वो ज़्यादा अच्छी तरह से कंपेयर कर पाएगा, क्योंकि उस समय ऐसा हाल था जब आपने बताया ना सो कॉल्ड ब्यूबोनिक प्लेग नाम की बीमारी 1994 में जब यहाँ हुई थी, उस समय और उससे पहले ऐसा होता था, कहा जाता था कि सूरत से कोई ट्रेन गुजरती थी तो ट्रेन में बैठे हुए लोगों को पता चल जाता था कि ट्रेन सूरत में आ, से गुजर रही है तो उसकी खिड़की बंद कर दो क्योंकि उसकी बदबू आ रही है।
हम्म हाँ, खिड़की बंद कर लो क्योंकि इतनी, बिल्कुल बिल्कुल
ये हाल था और इतने इतना बदनाम था उससे पहले। लेकिन सही मायने में उसके बाद जो सूरत की सूरत बदली है, आज सूरत पूरे देश में स्वच्छता के मामले में सेकंड रैंक पर है। और सेकंड रैंक पर भी इसलिए है कि इंदौर हमेशा फर्स्ट रहता है।
फर्स्ट रहता है।
हम लोग फर्स्ट रहने के लिए भी कोशिश करते हैं, लेकिन बात यह है कि अबव 50 लैक्स पॉपुलेशन के जो शहर है उसमें तो फिर भी सूरत फर्स्ट है, क्योंकि इंदौर की पॉपुलेशन इतनी नहीं है, आ, कोई 20 लाख के करीब है।
हम्म
तो 50 लाख से ज़्यादा जिसका पॉपुलेशन है, इतने बड़े शहरों में आज सूरत दूसरे नंबर पर है। क्या ये नहीं कह सकती कि वो बदबू वाली चीज़ और ये चीज़, ये सूरत का बदलाव नहीं हो सकता?
आपने इंटरेस्टिंग बात की और इसी बिंदु पर मैं ये चाहूंगा गुजरात के लोग, सूरत के लोग एक जोरदार तालियां अपने लिए बजा दें, क्योंकि सूरत, राजकोट, अहमदाबाद, बड़ोदरा देश के जो 10 सबसे सात स्वच्छ शहर हैं उनमें से चार गुजरात के हैं। तो इस बात के लिए गुजरात के लोगों की को सल्यूट करना चाहिए कि किस तरह से वो स्वच्छता को लेकर के इतने जागरूक है। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं एक सवाल आपसे जरूर पूछना चाहता हूं जगदीश पटेल जी, ये जो आप सूरत की बात कर रहे हैं, अभी भी यहां बोलते हैं सूरत में, सूरत की भी दो सूरतें हैं। एक वो सूरत है जो डायमंड जो की तरह चमकता हुआ रहता है, रात को भी आप जाएंगे बाहर बड़ा जगमगाता दिखेगा, सब कुछ दिखेगा। तो एक तरफ डायमंड इंडस्ट्री जैसी जगमगाहट है, दूसरी तरफ कपड़ा कारोबार में या यहाँ इस डायमंड इंडस्ट्री, इंडस्ट्री में भी जो काम करने वाले, जो बाहर से आए प्रवासी लोग, भारतीय मजदूर हैं, उनके घर जो हैं वो लोग जिस तरह से रहते हैं, श्रम कानून उनका उनको पूरा फायदा नहीं मिलता, ये सब चीजें तो उनकी एक अलग जिंदगी है, वो सूरत का एक दूसरा, दूसरी सूरत है।
देखिए, मैं आपको इसी बारे में अगर बात करूँ तो सूरत की दो इंडस्ट्री के बारे में आपने बताया। एक लेते हैं जैसे डायमंड इंडस्ट्री है, भाई रफ हीरा है वो सूरत में उसकी माइंस नहीं है, वहाँ से नहीं निकलता।
हम्म।
जो बिकता है और जो लोग इस्तेमाल करते हैं वो भी सारे सूरत वाले नहीं, वो पूरे विश्व के लोग हैं।
हम्म।
फिर यहीं क्यों ये सूरत में ही क्यों ये इतना डेवलप हुआ?
हम्म।
बीच में जहां उसकी माइंस है वहां से यहाँ आता है, वाया इजराइल या वाया दुबई से होके आता है, बाद में मुंबई जाता है, फिर सूरत आता है, यहाँ से पॉलिश होकर भी इसी रास्ते से पूरे विश्व में जाता है। तो सूरत में ही क्यों ये डेवलप हुआ?
हम्म।
दूसरी बात टेक्सटाइल की है। टेक्सटाइल में जो रॉ मटेरियल होता है उसका यान जो होता है वो यान अभी यहाँ बनना शुरू हुआ, यान भी वरना पहले बाहर बनता था।
हम्म।
कपड़ा जो है वो पूरे देश में और विदेश में भी जाता है, गल्फ में भी हम लोग उसके निर्यात करते हैं और पाँच करोड़ मीटर हर रोज कपड़ा बुना जाता है। तो ये सारी चीज़ें सूरत में ही क्यों हुई? मैं आपको बताऊं कि सूरत बड़ा शांति प्रिय शहर है। सूरत में लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल प्रॉपर है और इंडस्ट्री फ्रेंडली एटमॉस्फेयर है, ईज ऑफ डूइंग सबसे सही है, इसलिए यहाँ डेवलप होता है। आ, पूरे बाईस स्टेट से लोग यहाँ आते हैं, अपना रोजगार करते हैं और अपने अपने यहाँ के घर और वहाँ का जो है गुजारा करते हैं।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें इसलिए हो सकती है कि इंडस्ट्री फ्रेंडली एटमॉस्फेयर है और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन सही है, इसीलिए ये हो सकता है। दूसरी बात आपने बताई कि वो किस हाल में रहते हैं, मैं कंपेयर करने आपको बताऊंगा, कंपेयर करने के लिए बोलूंगा, वो वहाँ कैसे रहते हैं और यहाँ कैसे रहते हैं, वो दोनों कंपेयर करेंगे तो पता चलेगा।
हम्म।
दूसरा, ये 27 साल में ये सूरत कैसे बदली उसकी बात बताऊं। 27 साल पहले वो जो रहते थे वो झुग्गी झोंपड़ियाँ थी, नदी के किनारे पर वहाँ झोंपड़ी बना के रहते थे।
हम्म।
हर साल बारिश आती थी, थोड़ा भी पानी आता था तो उनको शिफ्ट करना पड़ता था। आज सूरत में झुग्गी झोंपड़ियाँ नहीं है, ना के बराबर है, क्योंकि सूरत में इन, उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से मकान वकान बना के उनको दिए गए हैं।
हम्म।
और ये सबसे ज़्यादा देश में अगर किसी ने मकान बनाकर दिया है तो सूरत ने दिया है।
ओके।
तो ये ये सूरत बदली है। मैं मैं कहना ये चाहता हूँ, कंपेयर ये करेंगे तो पता चलेगा कि हाँ कितनी अच्छी तरह सूरत बदली है।
हम्म।
और आ, मैं आपको मैं, मैं इसमें पॉलिटिक्स नहीं करना चाहूँगा, मैं आपको बताऊंगा।
हाँ, पॉलिटिक्स होगी, चुनाव चल रहा है तो पॉलिटिक्स तो होगी।
नहीं नहीं, ये सूरत की बात है, सूरत की अच्छाई के बारे में हम लोग पॉलिटिक्स नहीं करना चाहते।
<laughs> हाँ हाँ हाँ।
मैं ये बताऊं क्या कि कोई भी गवर्नमेंट हो, सूरत ने देश में सबसे ज़्यादा ये ये सारे प्रोजेक्ट है सक्सेसफुली किए हैं और इसीलिए सूरत की सूरत बदली है।
हम्म हम्म। ओके, तो निशित देसाई जी, सूरत की सूरत तो बदली है, तो आप भी इस सूरत पर जो है कुर्बान हैं?
कितना बदला है गुजरात, इसमें आप सूरत को सेंटर कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है।
हाँ। हम्म।
आपने एक बहुत अच्छा पॉइंट कहा कि 20 लाख वर्कर कहाँ है, 10 लाख वर्कर डायमंड में है, 10 लाख वर्कर टेक्सटाइल में है।
हम्म।
टेक्सटाइल में जो वर्कर है वो पूरे इंडिया से माइग्रेटेड है सूरत में, और डायमंड में जो वर्कर है वो सौराष्ट्र से, नॉर्थ गुजरात से माइग्रेटेड है सूरत।
हम्म। जी।
इन वर्कर के लिए रेसिडेंस है ही नहीं, नो रेसिडेंशियल। आपने कोरोना के लॉकडाउन में देखा कि उन सबको कैसे रास्ते पे चल चल चलते चलते निकलना पड़ा।
हम्म।
कोई इनके लिए न तो ट्रेन है, न तो कोई इनके लिए ट्रा, ट्रांसपोर्टेशन है।
नहीं, ट्रेनें तो चली, श्रमिक एक्सप्रेस चली, वो सब।
श्रमिक एक्सप्रेस कितनी चली, क्वांटिटी के हिसाब से चली, बीस बीस लाख वर्कर की क्वांटिटी के हिसाब से आपकी ट्रेन है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
आप सूरत का आज पॉपुलेशन कितना है?
हम्म।
जब साहब की पार्टी पावर में आई सूरत में कॉरपोरेशन में, 35 साल हो गए आज। 35 साल में आज सूरत की पॉपुलेशन 35 साल पहले कितनी थी, आज कितनी है?
हम्म।
35 साल पहले 6-8 लाख पॉपुलेशन नहीं थी, आज सूरत की 80 लाख पॉपुलेशन है।
हम्म।
आपने 80 लाख पॉपुलेशन को क्या दिया?
हम्म।
आप जिस यूनिवर्सिटी में खड़े हो, इस यूनिवर्सिटी, हितेंद्र देसाई सीएम थे गुजरात के, उन्होंने कहा था कि भाई यहां से हमें 200 एकड़ जगह चाहिए। बोले सिटी से तो ये बहुत दूर है, और 200 एकड़ क्यों, सिंगापुर में 2 एकड़ में यूनिवर्सिटी बनती है।
हम्म।
तो हितेंद्र देसाई ने कहा कि भाई नहीं, ये जगह आपको, मैं तो जिंदा नहीं रहूंगा, आपको कम पड़ेगी ये जगह। आज ये जगह यूनिवर्सिटी को डेवलपमेंट में कम पड़ती है।
हम्म।
80 साल में चारों तरफ गांव म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में ले लिए इस शासन ने, लेकिन उनका विकास, आप ये तुलसी का पौधा क्यों दिया आपने?
हम्म।
इसकी एक वजह है, पोल्यूशन। आप स्वच्छता की बात की आपने, लेकिन सूरत में, अहमदाबाद में, राजकोट में जो पोल्यूशन है उसकी बात नहीं करी आपने। अरेबियन कंट्री और सिंगापुर में जो प्लांटेशन है, पूरा प्लांटेशन पर, ग्रीनरी पर सिटी डेवलप हुआ है। सूरत में कौन सी ग्रीनरी बनाई?
हम्म।
ये ताप्ती की पोजीशन आज भी यही है।
हम्म।
आप ताप्ती का दोनों किनारा देखिए, आप आज भी दोनों किनारा मिल नहीं रहा है, आज भी पोजीशन वही है। मेट्रो 35 साल में आज तक सूरत में अभी शुरू नहीं हुई है।
हम्म।
शीला जी ने 35 साल पहले दिल्ली में मेट्रो शुरू करी थी। तो सूरत का विकास पॉपुलेशन की डिमांड पर नहीं है। उस वक्त किसानों ने अपोज किया था कि हम ये 200 एकड़ जमीन जगह नहीं देंगे यूनिवर्सिटी को, तो समझाया था सरकार ने कि आपको देनी पड़ेगी। आज सूरत में 80 लाख के सामने कोई भी नई, न तो कोई गवर्नमेंट स्कूल है, न कोई गवर्नमेंट कॉलेज है, न कोई सरकारी शिक्षा का कोई माध्यम है।
हम्म
हाँ, इन्होंने जगह दी, प्राइवेट ट्रस्ट को जगह दी, लीज पे दी, और प्राइवेट ट्रस्ट ने प्रोफेशनलिज्म एजुकेशन में किया, कॉमर्शियलाइजेशन किया।
ठीक, ओके, ठीक है।
एजुकेशन का, हेल्थ का कॉमर्शियलाइजेशन जितना सूरत में बढ़िया तरीके से हुआ, इतना कहीं हमने देखा नहीं है।
ऋषित भाई, एक बात आपने जो मुद्दा उठाया खासकर पॉल्यूशन का, मैं उस पर जरूर जवाब लूंगा।
जी जी
मैं सही बताऊं तो मैंने पॉल्यूशन का जिक्र शायद इसलिए नहीं किया क्योंकि मैं दिल्ली से आया हूं और दिल्ली से आने वालों को यहाँ की हवा में जो है सांस लेना बड़ा आसान लगता है।
जी
दिल्ली में तो सांस लेना इस वक्त बड़ा मुश्किल है, तो इसीलिए शायद मुझे लगा कि यहाँ की आबो हवा तो बहुत अच्छी है दिल्ली की तुलना में। लेकिन ठीक है, यहाँ के लोगों के हमें यहाँ के पर्सपेक्टिव से भी सोचना चाहिए कि यहाँ पर क्या है। पर बताइए, वो कह रहे हैं कि भाई आप लोगों ने इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं खड़ा किया, इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी नहीं खड़ी की, फिर आप जब गिनाते हैं तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी आप गिनाते हैं, सरकारी स्कूल।
देखिए, मैं मैं ये ये सारे महानुभाव यहाँ बैठे आमंत्रित लोग, उसका बहुत समय इसलिए बर्बाद नहीं करूँगा। इस चीज़ के जवाब के लिए आ, मुझे कुछ कहने की इसलिए ज़रूरत नहीं कि यहाँ से अगर बाहर भी निकलेंगे, सड़क पर भी जाएंगे तो इसका जवाब तुरंत ही मिल जाएगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ है या नहीं हुआ।
हम्म हम्म
आप यहाँ से चलकर कहीं भी जाएंगे, दूसरे शहर से आने वाले कोई भी विजिटर अपने किसी भी शहर के साथ अगर सूरत को कंपेयर करेंगे, मेरे सूरत के इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में उनको हमेशा गौरव होगा, क्योंकि बाहर निकलते वो पता चलता है, वो कहने की ज़्यादा इतनी ज़रूरत नहीं है।
हम्म
फिर भी मैं आपको बताऊं, ये टेक्सटाइल का जो बिजनेस चल रहा है, आप कभी रिंग रोड से अगर गुजर रहे हो तो एक साथ इतनी सारी दुकानें वर्ल्ड में कहीं नहीं मिलेगी एक ही चीज़ की।
हम्म
सत्रह अस्सी हज़ार दुकान एक साथ है और पूरी दुनिया में वो अपना यहाँ तैयार किया हुआ कपड़ा बेच रहा है, तो ये कहीं नहीं मिलेगा। डायमंड है, पूरे आगे के सेशन में मैंने सुना कि हर सौ में से नब्बे से ज़्यादा डायमंड यहाँ पॉलिश होते हैं और पूरी दुनिया उसको खरीदती है और यहाँ फॉरेन एक्सचेंज हम लोग कमाते हैं।
हम्म हम्म
एक चीज़ ऐसी थी कि डायमंड यहाँ पॉलिश होते थे और एक्सपोर्ट करने के लिए मुंबई जाते थे और मुंबई से वो एक्सपोर्ट किए जाते थे, तो उसका जो एक्सपोर्ट के लिए उनका जो आर्थिक फ़ायदा था वो महाराष्ट्र को मिलता था, टैक्स बैक्स मिलता था, वो महाराष्ट्र के खाते से जाता था और उसका रिवॉर्ड जो केंद्र सरकार देती है वो वहाँ मिलती थी। अब सूरत ने यह किया कि यहीं से सीधे एक्सपोर्ट कर पाए। आप शायद जाएंगे तो एक ही कैंपस में सबसे बड़ा एक चीज़ का कमर्शियल कैंपस डायमंड बुर्स यहाँ बन रहा है ड्रीम सिटी में, एयरपोर्ट के बिल्कुल पीछे।
हम्म हम्म हम्म
अगर वो देखेंगे तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर पूरे वर्ल्ड में दुबई से भी बढ़िया हो चुका है, ये हो रहा है।
ओके, ठीक है।
मैं आपको बताऊं कि उस समय आ, अब देखिए, फ्लाइट का आना जाना अब लग्जरी नहीं रही, अब वो ज़रूरत हो गई है।
हम्म।
अब एक फ्लाइट मुश्किल से यहाँ आती थी, आज कितनी फ्लाइट आ रही है। इंटरनेशनल फ्लाइट भी यहाँ आना शुरू हुआ है और आगे बढ़ रहा है, एयरपोर्ट का भी एक्सपांशन हो रहा है। ये सारी चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं तो क्या है।
हम्म। ठीक है।
ट्रेन से हर एक हिस्सा हिंदुस्तान का सूरत से जुड़ा है और ट्रेन हर एक शहर से कहीं ना कहीं जाना है तो कनेक्टिविटी मिल जाती है।
हम्म।
ये इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं तो क्या हुआ?
ओके निशित जी जल्दी से रिस्पॉन्ड कीजिए, फिर मैं मनोज जी को।
सर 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 मैं इनको मुबारक कहता हूं कि इन्होंने दो बात वही ठीक कही। टेन परसेंट लोगों के लिए इन्होंने फ्लाइट चलाई है, लेकिन नाइन्टी परसेंट लोगों के लिए ट्रेन और बस नहीं चलाई है।
हम्म।
एक बात। दूसरी बात
हम्म।
सर मैं इसको काउंटर करना
कि मैं ये कह रहा
हाँ
चाहूंगा, गलत
हूं,
हाँ हाँ,
गलत परसेप्शन हो रहा है, मैं
नहीं, मैं मैं
गलत, ग,
उसका काउंटर करना
मैं मैं
अच्छा अच्छा अच्छा
चाहूंगा सर।
ये कह रहा हूं, देखिए वो जो उन्होंने जो कहा वही मैं कह रहा हूं, डॉक्टर साहब को ही मैं मुबारक करके मैं वही कह रहा हूं उन्होंने जो कहा।
अच्छा, हाँ हाँ, नहीं वो तो क्या, हाँ नहीं, पर आज अब मुझे नहीं मालूम आज दस परसेंट लोग नहीं, आज शायद ज्यादा प्रतिशत होगा।
नहीं, मैं उसको काउंटर करना चाहूंगा सर।
हाँ हाँ, अच्छा जल्दी से काउंटर कर दीजिए फिर।
मैं बिल्कुल बिल्कुल नाइन्टी परसेंट लोगों
हाँ, मैं इसलिए बोलता
हाँ हाँ हाँ,
के लिए ट्रेन और बस
हूं कि मेरे मेरे
एक मिनट एक मिनट, काउंटर फिर मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ।
सिविल अस्पताल,
हाँ हाँ हाँ,
मेरे मेरे सूरत के सर,
एक मिनट, मुझे मुझे देखिए वो, वो, वो उनके बीच
नहीं नहीं मैं आपको हम्म,
ठीक है, इसके बाद मौका दीजिए, मुझे दिक्कत नहीं है, लेकिन
में मैं नहीं बोला था।
अच्छा अच्छा
काउंटर तो करना जरूरी है सर।
नहीं नहीं नहीं, काउंटर ऐसा नहीं, आप जब बोलते थे मैं बीच में नहीं बोलता था,
अच्छा ठीक है, हाँ
ठीक, मैं
प्लीज सर,
हाँ, नहीं नहीं ठीक है ठीक है, आप बोलिए बोलिए
बाद में बोलूंगा,
प्लीज प्लीज प्लीज,
बोलिए।
लेकिन मुझे ये
हाँ।
हाँ बाद में बोलिए आप।
मौका दीजिए।
नहीं, सवाल सिविल अस्पताल, आज सूरत में डेढ़ लाख लोग थे, सवा लाख लोग, तब सिविल अस्पताल सूरत में खड़ी थी वो, आज आज वही है।
हम्म
कोरोना में पूरे सूरत के अस्सी लाख लोगों ने सिविल अस्पताल ढूंढी, उन्हें मिली नहीं कई जगह पे, कितनी डेथ हुई।
हम्म
लेकिन वही हम कह रहे हैं कि आपने 90 परसेंट लोगों के लिए जो हेल्थ एजुकेशन का कॉमर्शियलाइजेशन किया आपने।
ओके ओके,
अच्छा, और आप भूल गए डॉक्टर साहब, आप जानते हो, आप तो इतने एजुकेटेड हो सर, 400 साल पहले डच और ब्रिटिशर सूरत में आए थे। सूरत तो बिजनेस सेंटर था, पहले से ही था, आज नहीं बना है सूरत बिजनेस सेंटर, ट्रेडिंग का सेंटर था।
हम्म हम्म ठीक है ठीक है ठीक है
तो आज टेक्सटाइल प्रोडक्शन भी सूरत में पहले से ही डेवलप हुआ है।
ठीक है,
हाँ, डिसेंट्रलाइज बिजनेस का कंसेप्ट इन्होंने खत्म कर दिया, डिसेंट्रलाइज बिजनेस को खत्म कर दिया इन्होंने।
ओके ओके, मुझे आगे भी जाना है इसलिए जल्दी से आप काउंटर कर दीजिए, फिर मैं फिर मैं मनोज जी के पास जाऊंगा। हाँ
जी।
देखिए, मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि साउथ गुजरात का ये सेंटर है और यहाँ मालिक की मर्जी है और यहाँ फ्रूट फ्रूट अच्छे होते हैं। ये वलसाड़ की हाफूस कैरी है, सूरत के चीकू और बनाना है, अच्छी तरह से होते हैं।
हाँ
और ये सारी चीज़ें ऐसी है कि तुरंत ही उसको बाजार तक पहुँचाना है। फ्लाइट में यहाँ से दुबई तक जाते हैं तो ये किसानों के लिए भी हो सकता है।
हाँ
मैं मानता हूं कि बीआरटीएस की बसेस जो जाती है वो फुल पैसेंजर के साथ जाती है, वो छोटे लोगों के लिए। वंदे भारत ट्रेन दौड़ती है और यहाँ से मुजफ्फर तक जो ट्रेनें जाती है, हावड़ा तक ट्रेन जाती है, नवजन नवजीवन एक्सप्रेस चेन्नई तक जाती है।
ठीक है, ठीक है।
तो ये सारी ट्रेनें हैं, वो सबके लिए बात है।
पर हॉस्पिटल, हॉस्पिटल वो कह रहे हैं हॉस्पिटल, म्यूनिसिपल हॉस्पिटल, हाँ
हॉस्पिटल में बताऊं, स्मीमेर
संख्या बढ़ाने की बात है,
हाँ हाँ।
हॉस्पिटल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने बनाई है और राज्य सरकार की ग्रांट उसमें ऐड होती है, साढ़े सात सौ बेड की है और ढाई सौ सीट की मेडिकल कॉलेज वहां पर चलती है। ये सारी चीजें बनी है और उसको उनको किसी भी विषय में अगर डीप और डिटेल बात करनी है तो मैं बिल्कुल तैयार हूँ, उसमें कोई दिक्कत नहीं है मुझे।
अच्छा चलिए चलिए मनोज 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 एक मिनट, मनोज मनोज जी, मनोज भाई, मनोज जी, मनोज मिस्त्री जी, आप, हम तो दिल्ली से आए हैं तो मैंने कहा पॉल्यूशन भी हमें यहाँ का बड़ा अच्छा लगता है <laughs> कि पॉल्यूशन के मामले में यहाँ की आबो हवा अच्छी लगती है, लेकिन आप तो यहाँ के बड़े पुराने खांटी पत्रकार हैं, क्या आपको लगता है सूरत की सूरत बदली है सत्ताईस साल में?
हम हम भी तैयार है।
बेशक सूरत का सूरत बदला है।
हम्म
सूरत जब साढ़े तीन लाख की आबादी थी तब मैं सूरत में आया था।
हम्म
बयालीस साल हो गया मुझे सूरत में जर्नलिज्म में। अभी जो प्लेग की बात हुई, हकीकत में सूरत में प्लेग नहीं था
हम्म इसीलिए उन्होंने सो कॉल्ड कह दिया, लेकिन दिल्ली के मीडिया में जिस तरह की, हाँ हाँ हाँ।
ना, वही इसीलिए मैं बताऊँ, मैं वही बताता हूँ, वही वही बात पे आता हूँ। वो प्लेग नहीं था। उसी टाइम बारिश की वजह से सूरत में पानी आया था और कुछ लोगों ने जो सड़े हुए अनाज खाए थे, इसीलिए वो फूड पॉइजनिंग का केस था।
हम्म
हमारे यहाँ जो सिविल हॉस्पिटल के एक मेडिकल सुपरिटेंडेंट थे, उन्होंने उसी टाइम उतना माइक्रो वगैरह नहीं था, तो उसको उन्होंने जो पहले जो जजमेंट दिया उसमें कहा था कि ये शायद सस्पेक्टेड प्लेग हो सकता है।
सिम्टम मिले जुले लगते
हम्म
उसमें से क्या हुआ कि सस्पेक्टेड निकल गया और प्लेग हाईलाइट हो गया,
थे उनको।
हम्म
तो सूरत पूरा वर्ल्ड में बदनाम हो गया। सूरत से लोग भागने लगे, सूरत कोई आए नहीं, ट्रेन नहीं रुकी, मतलब सूरत बदनाम हुए। उसके बाद सूरत का यू टर्न हुआ है। अभी जो देसाई साहब कह रहे थे कि सूरत में इंडस्ट्रियल सिटी है, है पहले से है। सूरत का सबसे फ़ायदा ये है कि यहाँ आपको एजुकेशन की ज़रूरत नहीं है, चाहे कोई भी ट्रेड में जाइए, डायमंड में जाइए या टेक्सटाइल में जाइए, उनके जो मैनेजरियल पार्ट होते हैं वही एजुकेटेड होना चाहिए।
हम्म हम्म
बाकी जो वर्कर हैं उसमें कोई अगर जीरो एजुकेशन है तब भी वो काम कर सकते हैं।
तब भी कमाल। हम्म हम्म
इसीलिए क्या हुआ कि पूरे हिंदुस्तान से लोग यहाँ आए और कपड़ा जीवन जरूरी चीज़ है। डायमंड भी पहले से सूरत से चलता है।
हम्म
पहले वो कोटेज इंडस्ट्री थी, लग में घर में एक घंटी लगा के पूरा फैमिली काम करते थे। टेक्सटाइल का वही कंसेप्ट था, जब बच्चा घर में पैदा होता है, जब आँख खुलती है तब से वो टेक्सटाइल देखता था, मतलब ये उसके लोई में ये ब्लड का बिजनेस है।
हम्म
इसीलिए सूरत अपने आप डेवलप हुआ है। फिर पॉलिटिकल जो सिनारियो जो चेंज हुआ, कांग्रेस को वीक हुई और बीजेपी का जब उदय हुआ, तो आप नहीं मानेंगे अगर गुजरात में जो बीजेपी का उदय हुआ वो भी सूरत से ही हुआ है।
हाँ,
सूरत पहली म्यूनिसिपालिटी बीजेपी की सूरत में बनी थी, उसके बाद गवर्नमेंट बनी और महानगर पालिका बनी।
बिल्कुल।
और नरेंद्र भाई जब आए हैं गुजरात के, जब prime minister sorry chief minister बने, उसके बाद उनका जो थीम था, उनका जो डेवलप करने का जो तरीका था, मैं बीजेपी का प्रवक्ता नहीं हूँ, फिर भी मैं बात करता हूँ जो मैंने देखा है इस, क्योंकि वो वही मैं वही बताता हूँ कि नरेंद्र भाई का जो विजन था, वो मानते थे कि एजुकेशन होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए।
नहीं, एक पत्रकार को जो जो है वो कहना चाहिए, उसमें कोई मुझे
उसके बाद उन्होंने एक एक करके, पहले वो आदिवासी एरिया में गए, वहाँ कहा कि भाई बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, उनका वो नारा था, वो नारा अच्छा था।
हम्म
उसके पहले जो बीजेपी के जो चीफ मिनिस्टर केशुभाई पटेल, उन्होंने भी वो कंसेप्ट दिया कि गोकुलिया गांव, जो गुजरात में बोलते हैं गोकुलिया गांव, जहाँ मतलब हर गांव में हर तरह की फैसिलिटी होनी चाहिए, पानी भी होना चाहिए, बिजली भी होना चाहिए, रोजगार भी होना चाहिए, शिक्षा भी होनी चाहिए और साफ सुथरे लोग भी होना चाहिए।
हम्म हम्म
तो ये शुरुआत जब सूरत में नरेंद्र भाई ने की, और आज भी जो सूरत का जो डेवलपमेंट है, कोई कोई भी कुछ भी कहे वो नरेंद्र भाई की देन है, कांग्रेस या अदर पार्टी माने या ना माने।
हाँ।
कोई
यानी मैं मैं अगर मैं अगर ये कहूं कि आज देश भर में गुजरात मॉडल की बात होती है, तो आप कहेंगे कि क्या वो गुजरात मॉडल दरअसल सूरत से निकला मॉडल था, जो क्योंकि बीजेपी ने यहां से शुरुआत करी, आप यहां के भी इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी चीजों पे कह रहे हैं बदलाव यहां हुआ, तो क्या वो सूरत मॉडल जो है गुजरात का मॉडल बना, गुजरात मॉडल आज देश भर में, ऐसा कह सकते हैं क्या?
हम कह सकते हैं गुजरात मॉडल अगर सूरत से शुरू करेंगे तो हमें तो गौर गर्व होगा कि सूरत से शुरू हो रहा।
हाँ, गर्व होगा, हाँ। हम्म
बात सही है, उसमें जो कुछ बातें हैं वो बातें अगर निकाल दे तो हम बेशक कह सकते हैं गुजरात मॉडल है।
हम्म हम्म हम्म
तो बाकी हम माने या ना माने, यहाँ जो लोग हैं वो माने या ना माने, दुनिया के लोग माने या ना माने, गुजरात का डेवलपमेंट हुआ है, इंफ्रास्ट्रक्चर हुआ है। कांग्रेस वाले भी कुछ छोड़ के गए, ऐसा नहीं कि कांग्रेस, जैसे अभी नैषद भाई ने बताया कि 200 एकड़ जगह जो हम जहाँ बैठे हैं आज यूनिवर्सिटी में और सिविल हॉस्पिटल में, वो कांग्रेस ने दी थी, मगर उसके बाद जो डेवलपमेंट होना चाहिए वो नहीं हुआ था।
हम्म ठीक है, हाँ, ओके, ठीक है,
हमारे यहाँ जो कुलपति के बंगले बंगले थे, अगर उसमें आप जाओगे तो रोड से 2 मीटर तो नीचे थे उसके फ्लोर।
हाँ हाँ, ओके। मेरी मेरी घड़ी उल्टी घूमने लगी है, इसलिए जल्दी जल्दी मैं प्रोफेसर दिग्विजय सिंह जी के पास भी पहले आ जाऊं, उसके बाद जल्दी से एक छोटा सा राउंड कर लेंगे। प्रोफेसर दिग्विजय सिंह, शिक्षा के क्षेत्र में अगर आप बात करें तो आपको लगता है गुजरात का मॉडल, क्योंकि शिक्षा के क्षेत्र में गुजरात को लगातार आलोचनाओं का सामना करना पड़ता है, आपको लगता है गुजरात आज एजुकेशन के क्षेत्र में कुछ कर पा रहा है?
मैं अगर सूरत की बात करूँ तो लास्ट 27 इयर्स में एजुकेशन सेक्टर में काफ़ी डेवलपमेंट हुआ है।
हम्म।
ये क्यों हुआ है कि Surat is surrounded with the industrial corridor from Dahej to Umargaon.
Hmm.
You will find the, the major industries.
Hmm.
Even in Hazira also we have a public sector and the private sector which are working.
hmm.
Education sector में प्राइवेट प्राइवेट स्कूल्स भी हैं, कॉरपोरेशंस की स्कूल काफ़ी अच्छी है। मैं आपको एक आंकड़ा दूं, मेरे पास एजुकेशन स्टेटिस्टिक्स है गुजरात सरकार का, उसमें सूरत और साउथ गुजरात मिलकर 988 स्कूल्स है, प्राइमरी से लेके हायर सेकेंडरी तक।
हाँ हाँ। बिल्कुल। हम्म। अच्छा। हम्म।
और सूरत में ये स्टेट यूनिवर्सिटी है, बाकी प्राइवेट यूनिवर्सिटी काफ़ी और यूनिवर्सिटी है, सार्वजनिक है, चार एक यूनिवर्सिटी प्राइवेट है सूरत में।
हम्म।
कंपटीशन भी है हेल्दी, मैं ऐसा नहीं मान रहा हूँ। एक चीज़ मैं बता दूँ, मैं एचआर डिपार्टमेंट में हूँ यूनिवर्सिटी में, मेरे वहाँ मास्टर इन एचआरडी कोर्सेज होता है।
हम्म।
जिसको जॉब नहीं करनी होती ना साहब, वो, वो नहीं करते हैं, बाकी सबको जॉब मिल जाती है।
अच्छा, बड़ी बात कह रहे हैं आप।
हाँ, मेरा ऐसा, और मेरे पास ये रिकॉर्ड पे है सर, मैंने इंटरव्यू भी दिया था मीडिया को कि भाई मेरे वहाँ M master of labour welfare M H R D का कोर्स चल रहा है, उसकी इतनी डिमांड है, फ्रॉम दहेज टू उमरगांव मेरे स्टूडेंट्स पढ़े हुए हैं।
हम्म। हम्म हम्म
तो सूरत, मेरा ऐसा मानना है कि मैं बयालीस साल से सूरत में रहता हूँ।
हम्म।
जब मैं सूरत में आया था तो ये एरिया में आप, हम जहाँ पे बैठे हैं यहाँ पे मतलब शाम को छः बजे के बाद आना मुश्किल था, कोई ट्रांसपोर्टेशन ही अवेलेबल नहीं था।
हम्म हम्म।
अभी अब कैसे बैठे हैं आप देखो, तो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप है, एजुकेशन सेक्टर में भी डेवलप हो रहा है। 85.5% लिटरेसी रेट है सूरत में अभी,
हम्म।
85.5%। आगे बढ़ना चाहिए। एक ही चिंता है मेरी, मैं आशा रखता हूं बीजेपी की सरकार आएगी। सूरत बीजेपी का गढ़ है बरसों से और अच्छा काम कर रही है, मैं गलत नहीं बोलूंगा, अच्छा काम कर रही है।
हम्म।
कांग्रेस को फायदा उठाने चाहिए था, इश्यूज हैं, एंटी इनकम्बेंसी भी है, लेकिन कांग्रेस फायदा नहीं उठा पा रही है।
नहीं उठा पा रही।
और बीजेपी का बूथ लेवल जो मैनेजमेंट है, क्योंकि मैं ड्यूटी भी कर चुका हूं, मुझे पता है क्या है, बूथ लेवल जो मैनेजमेंट है ना, वो बीजेपी का आ, मतलब एक्सेलेंट है।
हम्म हम्म। मैं वही कह रहा हूं कि यहां पर आप जो बात कह रहे हैं, ये बात दीक्षित जी पूरा देश में ऐसा लगता है कि कांग्रेस अवसरों का लाभ नहीं उठा पा रही है। कांग्रेस की नीति नेतृत्व कंफ्यूजन दिखता है और उसके कारण आपके बड़े बड़े नेता, मतलब आपके चाहे विधायक हों, चाहे वो गुलाम नबी आजाद, कपिल सिब्बल जैसे नेता हों, सब छोड़ छोड़ के जाते हैं। आप लोगों को चिंता ही नहीं, आप लोग अपने घर में ही ठीक नहीं से नहीं संभाल पा रहे, तो फिर आप कैसे
नहीं नहीं, कांग्रेस इमोशनल पॉइंट को टच नहीं करती।
इमोशनल पॉइंट को टच नहीं करती?
इमोशनल पॉइंट, इंडिविजुअल पर्सन पर्टिकुलर कास्ट, पर्टिकुलर रिलीजन, उसके इमोशनल पॉइंट्स को कांग्रेस कभी बढ़ावा नहीं देती।
हम्म।
और देखिए, मैं सीनियर पत्रकार से
सर अभी आपके, अभी आपके एक विधायक जी का वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो कह रहे हैं कि मैं सिर्फ मुसलमानों के लिए जो है मैं वो, वो हिंदू लोग तो हिंदू तो जो है वो प्राइवेट, प्राइवेट हॉस्पिटल में चले जाते हैं, मैं सरकारी डिस्पेंसरी सिर्फ मुसलमानों के लिए।
नहीं, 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 वो आप इंडिविजुअल बात मत करिए, आप इंडिविजुअल बात मत करिए, आप पार्टी लाइन की बात करिए, आप, आप पार्टी लाइन और सीडब्ल्यूसी की बात करिए, आप इंडिविजुअल बात मत करिए प्लीज।
सर इंडिविजुअल अगर आपका विधायक पब्लिक में कह रहा है तो उस इंडिविजुअल कैसे हो गया?
इंडिविजुअल तो इंडिविजुअल, इंडिविजुअल तो हर एक व्यक्ति का एक वाद विवाद कभी हो जाता है, स्लिप ऑफ टंग हो जाती है, हम इससे सहमत नहीं।
नहीं, किनारा कर लीजिए कि हाँ ये हमसे नहीं है,
मुद्दा जो हमारे सीनियर पत्रकार ने कहा, मैं इनसे सहमत नहीं हूं, वो शायद भूल गए हैं या तो कहना नहीं चाहते हैं कि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है वो डेवलपमेंट केवल सेंट्रलाइज है। सूरत डिसेंट्रलाइज इंडस्ट्री का हब था, पूरी इंडस्ट्री सारे छोटे लोगों के हाथ में थी, पूरी विकेंद्रित थी।
हम्म
आज इंडस्ट्री केंद्रित हो रही है। मैं यही तो कह रहा हूं कि 10% लोगों को डेफिनेटली डेवलपमेंट का फ्रूट मैक्सिमम मिल रहा है, बट 90% लोगों को डेवलपमेंट टच नहीं कर रहा है।
हम्म पर सर बीजेपी पर सर बीजेपी का वोट परसेंट तो यहां 50% है। अगर 10% लोगों को फायदा हो रहा था, बीजेपी को निरंतर लगातार 50 से 60% लोग वोट क्यों कर रहे होते, ये भी तो सोचिए ना।
देखिए सब वोट प्रतिशत, वोट प्रतिशत तो हिटलर को 80% वोट मिले थे, बीजेपी के तो अभी 40% ही मिले थे।
अब देखिए आप हिटलर ले आए, अब आप हिटलर ले आए, अब आप हिटलर ले आए। जब आप हिटलर सुनिए, जब आप हिटलर लाएंगे, अभी आपने सुनिए सुनिए मेरी बात सुनिए निशित देसाई जी एक मिनट, निशित देसाई जी एक मिनट, एक मिनट।
देखिए चुनाव में चु, चुनाव में वोट परसेंट जो है वो माध्यम नहीं है।
आपने आप आपने अभी एक विधायक, अपने ही विधायक की बात कह दी है कि आपने कहा कि वो वो उनका इंडिविजुअल। तो सवाल यह, आपके प्रदेश अध्यक्ष का मैं बयान याद दिला देता हूं जो मनमोहन सिंह जी ने कहा था। आपके प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि भाई संसाधनों पर पहला हक मुसलमानों का है। आपके गुजरात प्रदेश अध्यक्ष उनका बयान आया, फिर वो इंडिविजुअल कैसे हो गए?
साहब साहब चुनाव में, चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने 60%, 59% वोट लिए हैं, बीजेपी ने तो अभी तक 40% वोट ही लिए हैं।
हम्म हाँ, वो बात आपकी ठीक है, हाँ वो बात आपकी ठीक है, वो बात आपकी ठीक है।
साहब ऐसा नहीं है, चुनाव में वोट मिलते रहते हैं।
वो दौर, वो दौर, वो
इस,
वो दौर गुजर गया।
दौर था जब कांग्रेस यहां पर वो वो इसमें कोई दौर आया नहीं।
इसका मतलब ये नहीं है वोट मिलने से
बीजेपी अभी तक भी आपका एक 149 का रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाई है, ये बात सही है।
वोट मिलते।
एक मिनट आप रिस्पॉन्ड कर दीजिए, फिर मैं आगे। हाँ एक, हाँ
लास्ट, लास्ट चार इलेक्शन जो
और इन्होंने प्राइवेट यूनिवर्सिटी बताई सारी, इन्होंने फ्री एजुकेशन की बात ही नहीं करी, इन्होंने सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटी
हाँ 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 नहीं तो उन्होंने कहा, अच्छा ठीक है, ओके,
नहीं नहीं
गिनाई, उसको डेवलपमेंट गिना रहे हैं।
बोलिए बोलिए सर, दिग्विजय, हाँ दिग्विजय जी बोलिए बोलिए।
नहीं नहीं पिछले चार इलेक्शन का आप एनालिसिस करो ना तो कांग्रेस और बीजेपी के बीच में 25 लाख वोट की कमी है।
25 लाख।
आपको मैं बता देता हूं, ये 25 लाख वोट कांग्रेस चार इलेक्शन में कन्वर्ट नहीं कर सकी।
हम्म
देखो, आप पार्टी के पास तो चेहरा है ही नहीं, कांग्रेस में भी अभी आ, मतलब आइसोलेशन जैसा ही है, मतलब बीजेपी में क्या है कि people are looking at two persons, one is Modi ji and another is Amit Shah ji. ये दोनों को देखकर वोट कर रहे हैं, कोई भी खड़ा रहे। मैं आपको बता दूं,
पर, पर, पर सवाल यही है ना कि गुजरात का चुनाव है, इसमें प्रधानमंत्री का तो चुनाव है नहीं।
नहीं नहीं वो गुजरात से नहीं नहीं, इसका मैं कारण दे रहा हूं आपको, उसका मैं कारण दे रहा हूं।
हाँ हाँ हाँ,
वो Gujarat, just listen, just listen, just listen, just listen, just listen, just listen, वो वो गुजरात से गए हैं, गुजरात से बिलोंग करते हैं, इसीलिए मैं आपको बता रहा
यहाँ एमएलए का चुनाव मोदी साहब लड़ रहे हैं, तो आपको ये लग रहा है।
इसलिए ओके Okay
हूं। Okay, and BJP is working for twenty four seven. मैं बीजेपी, देखो मैं न्यूट्रली बता रहा हूं, जो आम परिस्थिति है उसका मैं आपको इसलिए मतलब बता रहा हूं।
ठीक है ठीक है ठीक है
और मैं प्राइवेट यूनिवर्सिटी की, उन्होंने जो बोला प्राइवेट यूनिवर्सिटी आई है, लेकिन अनुसूचित जाति, एससी, एसटी और ओबीसी को जो फी में रिलैक्सेशन मिल रहा है सरकार की तरफ से, वो देते हैं।
ओके। मेरे पास समय कम है, मैं एक मिनट एक मिनट सर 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 मेरे पास, मैं अभी थोड़ा एक दो सवाल बिल्कुल, मैं मेरे पास समय कम है, मैं जल्दी जल्दी से, लेकिन मैं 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 मनोज जी आपसे, क्योंकि आपके एक्सपीरियंस के आधार पर मैं एक सवाल आपसे पूछता हूं जो मैं भी अ, अ, अभी तक समझ नहीं पा रहा हूं।
ये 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 ये
इन्होंने अभी जिक्र किया कि कांग्रेस को 60% वोट मिलते रहे, कितने कितने, सही बात है, 149 का रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाई बीजेपी आज तक, लेकिन गुजरात ने कांग्रेस को क्यों छोड़ दिया, ये बड़ा सवाल है। 27 साल आप सोचिए, पूरी पीढ़ी बदल गई, तीन दशक होने के आगे गुजरात ने कांग्रेस को बिल्कुल छोड़ दिया, क्यों छोड़ दिया? मैं आता हूं सर एक मिनट।
देखिए, आप मीडिया में हैं, आपने 50 साल पहले देखा कि कांग्रेस में कितने वर्कर थे और आज कितने हैं।
हम्म हम्म हम्म
आज बीजेपी की थर्ड जनरेशन चुनाव लड़ रही है, कांग्रेस की वही की वही है।
हम्म
कांग्रेस जब, कांग्रेस में जो नेता बनता है, पैदा होता है, तो लास्ट तक वही रहता है।
हम्म
बीजेपी में एक नेता जो बनता है उसको 5 साल 10 साल के बाद उसको हटा दिया जाता है।
इस बार तो बड़े बड़े चेहरों को टिकट नहीं दिया।
देख, वो बहुत सुनिए, वो रिपीट किया है, वो तो जो माहौल बनता है उसके हिसाब से करते हैं।
हाँ।
मगर आज काउंट करिए बीजेपी में कितने वर्कर हैं और कांग्रेस में कितने वर्कर हैं, तो कांग्रेस का सबसे बड़ा जो माइनस पॉइंट है वो सेकंड और थर्ड जनरेशन लाए ही नहीं है।
हम्म हम्म हाँ।
जो उनके जो एनएसयू थे, सेवा दल थे, वो सब खत्म हो गए।
हम्म
इसीलिए कांग्रेस वीक हो गई और कांग्रेस के जो बुजुर्ग नेता बच गए वो कुछ कर नहीं पाते।
हम्म
अभी भी जो नए जनरेशन आ रहे हैं वो एजुकेटेड जनरेशन आते हैं, वो बीजेपी को फॉलोअर्स बन जाते हैं और बीजेपी के पास आइडियाज़ है जो यूथ को कैसे अट्रैक्ट किया जाए।
हम्म ओके
तो आज इनकी जो ताकत है उनकी, वो यूथ है।
हम्म हम्म
नरेंद्र मोदी को हम पसंद करें या ना करें, आप पसंद करें या न करें, या तो उनकी पीढ़ी के लोग उसको पसंद करें या न करें, जो नए जनरेशन है, जो यूथ है, महिलाएं हैं, वो उनको पसंद करती है क्योंकि उनको पसंद है, उनका आइडियाज़ पसंद है, वो क्या यूथ के लिए बात करते हैं, यूथ के फ्यूचर के लिए बात करते हैं।
हम्म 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 ओके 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 हाँ। ओके जगदीश पटेल जी, मैं इसके पहले ऑडियंस के पास जाऊं आखिरी सवाल कुछ लेने के लिए। आ, अगर सूरत ने इतना सब कुछ आपको दिया है तो इस बार अगर फिर से अगर आपकी सरकार आती है तो सूरत के लिए क्या आपके पास और आ, वो है?
देखिए, सूरत का विकास जो देश में पूरा मॉडल बना हुआ है उसको और भी आगे ले जाएंगे। जैसे आ, आ, हमारे भाई साहब ने बोला कि बहुत सारी चीज़ें कांग्रेस ने उसकी नींव डाली थी, वो नींव के ऊपर हम अच्छी सी इमारत बना के सूरत को <laughs> सबसे सही, जैसे हमारा रेलवे स्टेशन है, जैसे हमारी कॉरपोरेशन की जिले कलेक्टर की ऑफिस है, ये सारी ऑफिस लोगों को अच्छी तरह से सर्विस मिले आ, ऐसी भी बनाएंगे। सूरत में कुछ एक चीज़ के अवकाश है जो डेवलप करने के, जैसे हमारी ताप्ती रिवर है, ताप्ती रिवर पर हमने बराज बनाया था, उससे हमारा आधा सूरत ऐसा हो गया कि जहाँ ज़मीन में जो ये नमक वाला पानी होता था वो सुधर गया और नए एक बराज बना रहे हम।
हम्म
ताप्ती रिवर के दोनों तरफ रिवर फ्रंट बना रहे हैं, मेट्रो का काम चल रहा है और मेट्रो ट्रेन सूरत में दौड़ेगी, उसका काम चालू है अभी।
वो कह रहे हैं मेट्रो का काम पता नहीं कब से आप लोग चला रहे।
नहीं, ये तो कहते हैं उनकी मर्जी है, लेकिन आपने बताया ये तो हिटलर विटलर की भी बात कर लेते तो हम तो वो नहीं कर सकते। एक बात है, ख़त्म इसलिए कांग्रेस हुई, कुछ लोगों को बहुत बार हम भ्रमित कर सकते हैं, बहुत लोगों को कुछ बार भ्रमित कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों को बहुत बार भ्रमित नहीं कर सकते।
जी जी।
तो बात यह है, सत्ताईस साल से कोई भ्रमित अब नहीं होता, सारे लोग जाग चुके हैं, सब देखते हैं और देख के वोट करते हैं।
चलिए, जो लोग जाग चुके हैं, जो लोग जगे हुए हैं, मैं चाहूंगा अगर उनकी ओर से कुछ सवाल हो, क्योंकि आखिरी पैनल है और जल्दी से अगर कुछ लोग अपने सवाल हमारे पैनलिस्ट के सामने है, कोई ऑडियंस की तरफ से? जी,
मैं यहाँ जगदीश भाई हमारे मेयर साहब बैठे हैं, उनसे पूछना चाहता हूँ कि वो डेवलपमेंट की जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल प्राइवेट टाइप डेवलपमेंट के अलावा कुछ हो नहीं पाया। क्या ये वो मेयर रह चुके हैं, क्या ये हकीकत नहीं है कि इस वक्त सूरत म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की तिजोरी बिल्कुल खाली है और कॉरपोरेशन को अपनी रिजर्व की हुई ज़मीन लगभग एक साल पहले कई ज़मीनें बेचनी पड़ी थी?
हम्म ओके, बोलिए बोलिए डॉक्टर पटेल।
तो।
देखिए, ये अगर इसका इकोनॉमिक्स समझते तो पता चलता उसको। ये ज़मीन जो होती है वो इसलिए टीपी स्कीम बना के रिजर्व की जाती है कि उसमें से डेवलपमेंट किया जाए, कम से कम जो ज़रूरत है वो बनाई जाए। अब डेवलपमेंट की बात करते हैं, उन्होंने कॉरपोरेशन के द्वारा चलाई गई स्कूल के बिल्डिंग्स अगर देखे हो तो पता है लोगों के लिए जो आवास बनाकर उनको दिए जाते हैं, जिसमें ज़मीन का भी पैसा नहीं लिया जाता, केवल उसकी कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट टू कॉस्ट देकर वो भी उसको लोन या सब्सिडाइज रेट पर देकर बनाई जाती, उससे डेवलपमेंट कहते, वो उनको पता होना चाहिए। ट्वेंटी फोर बाई सेवन घर में नल से पानी आता है, उसे डेवलपमेंट कहा जाता है। आज सूरत सबसे ज़्यादा अपने छतों पर सोलार पैनल लगा के नॉन कन्वेंशनल एनर्जी जनरेट कर रहा है, सोलर सिटी के नाम से मशहूर है, ये डेवलपमेंट होता है, ये सारी डेवलपमेंट होती है सर।
चलिए ठीक है, ठीक है, ये डिबेट सर अब आखिरी आखिरी में तीस तीस सेकंड में अपनी अपनी आखिरी बात वहां से शुरू करते हैं। अ, सूरत दक्षिण गुजरात, क्या लग रहा है इस बार हवा का रुख किधर है?
बीजेपी तक, बीजेपी की तरफ हवा का रुख है सर।
बीजेपी की तरफ हवा। मनोज भाई।
देखिए, तकलीफ तो है, ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट बीजेपी की हवा है, मगर आखिर में जब इलेक्शन अभी तो कुछ दिन बाकी है और जो भी चेंज होगा वो अभी होगा।
हम्म।
आज कहना मुश्किल है कि जो सोलह सीट हैं वो बीजेपी को मिल जाएगी, आज हम नहीं कह पाएंगे।
हम्म।
अगर इलेक्शन के अगले दिन आप मुझे पूछोगे तो मैं आपको बता दूंगा कि कितनी सीट उसको मिलेगी।
तब आप चलिए उस इलेक्शन के अगले दिन भी बात करेंगे। सर
बीजेपी का डेवलपमेंट हुआ है। 81 में बीजेपी सूरत में शुरू हुई, वाजपेयी जी ने कहा था, इनॉग्रेशन सूरत में किया।
हाँ हाँ
दस बाई पाँच की भाड़े की ऑफिस थी, आज इतनी बड़ी रिचेस्ट कैंपस है बीजेपी का ऑफिस का, और इतनी बड़ी उसकी फिक्स डिपॉजिट है कि बीजेपी का तो बहुत डेवलपमेंट हुआ है एज अ पार्टी, बहुत बढ़िया डेवलपमेंट हुआ है और हम ये मानते हैं कि अच्छा डेवलपमेंट उन्होंने किया है। लेकिन सवाल ये है कि अब जनता वोट करेगी, वोट किस मुद्दे पर करेगी?
हाँ, मैं वही पूछ रहा हूं कि आपको क्या लग रहा है, आप बताइए ना, आपको क्या लगता है?
महंगाई के मुद्दे पर करेगी या एजुकेशन और हेल्थ के पॉइंट पे करेगी या डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ इंडस्ट्री पर करेगी?
हम्म। हम्म।
किस पर वोट करेगी?
हम्म। हम्म।
मेयर साहब को तो इतने पावर थे नहीं, वो मेयर थे फिर भी पावर तो गांधीनगर और दिल्ली से आते थे पावर।
हम्म।
तो, तो कॉन्स्टिट्यूशनल होता है ना।
डिसेंट्रलाइज कहाँ है पावर का?
<laughs> ओके।
और अटल जी को याद करिए, अटल जी ने राजधर्म निभाने का कहा था, राजधर्म कहाँ है अभी?
हाँ हाँ, ये भी इंटरेस्टिंग बात है कि कांग्रेस को आज गुजरात में अटल जी भी याद आ रहे हैं।
हाँ
चलिए ये भी अच्छी बात है।
जी,
पर डॉक्टर पटेल <laughs> जी, क्या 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 लग रहा है इस बार साउथ गुजरात में?
जी बोलो। देखिए, हमारे लिए तो इतने सालों से होता रहा है, लेकिन चैलेंज हमारे लिए एक है, मैं मानता हूं कि 16 में से 15 सीट हम जीते थे, जीतते आए थे। बस एक ही चैलेंज इतनी है कि 16वीं सीट हम कैसे गेन करें, और इस बार हम कर लेंगे तो खत्म हो जाएगा वो बात।
हम्म। अच्छा चलिए, ये अपने अपने दावे हैं और अट्ठारह तारीख
नो अपोजिशन साहब भी मोदी साहब के चेले हैं, नो अपोजिशन।
हाँ, ये हमने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इलेक्शन में हमने किया कि कांग्रेस की सीट जीरो कर दिया है, तो हम कांग्रेस मुक्त सूरत हो गया है।
डेमोक्रेसी में मोदी साहब की बात करते हैं, नो अपोजिशन।
अब विधानसभा में भी सूरत जिले को कांग्रेस मुक्त बना रहे हैं हम लोग।
चलिए, इंतजार रहेगा। दिलचस्प ये डिबेट रही और मुकाबला भी दिलचस्प होना चाहिए और चुनाव में दिलचस्प मुकाबला होगा भी, ऐसा लग रहा है। तो इतना आसान नहीं है कि अगर ये कहा जा रहा है कि यहाँ पे क्लीन स्वीप है, क्योंकि बहुत कुछ जो है चुनाव में जनता जो है आखिरी वक्त पर अपना मन बनाती है। अभी जनता किस तरफ जाएगी उसके लिए हमें इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन जोरदार तालियां एक बार हमारे सभी मेहमानों के लिए और बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आप लोगों का आभार, अभिनंदन, आप यहाँ पर आए और DD news के मंच पर DD Conclave में आपने शिरकत की। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच.